हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो देखिए आज अपन कवर करेंगे कौन सा part two negotiable instrument act का। Good morning, good morning, good morning Namdev और प्रिंसेस कैरीना यानी दीप्ति, गुड मॉर्निंग। तो देखिए हमने कवर क्या किया था, आपको पता है negotiable instrument act 1881 में अपन ने प्रोमिसरी नोट और बिल्स ऑफ एक्सचेंज का पार्ट कवर कर लिया था और थोड़ा सा डिफरेंस भी देख लिया था, उसको भी वापस कवर कर लेंगे। लेकिन हमने ये समझा था कि जनरली इसमें क्या आते हैं, तीन ही पार्ट आते हैं। प्रोमिसरी नोट जिसको आप प्रो नोट बोलते हैं, ये आपने कवर किया था, बिल्स ऑफ एक्सचेंज, और आज हम कवर करेंगे चेक का पार्ट, ओके, और टाइप्स ऑफ चेक जनरली ये कवर कर लेंगे। तो देखिए प्रोमिसरी नोट आपको पता ही एक अनकंडीशनल अंडरटेकिंग है। जनरली क्या कर रहे हो आप, प्रॉमिस कर रहे हो, आप प्रतिज्ञा दे रहे हो सामने वाली पार्टी को कि हाँ मैं आपको पे कर दूंगा, क्योंकि जनरली आप, आपको पता है कि आपने उससे लोन लिया हुआ है, आपने उससे क्या कर रखा है, गुड्स परचेज कर रखा है, ओके, ये बात तो आपको पता ही है। वैसे ही बिल्स ऑफ एक्सचेंज की जब आप बात करते हैं तो उसमें आपको पता है कि जो सेलर है मोस्टली, या जिसने लोन दिया है, जिसने एक तरीके से क्या है उधार दी है सामने वाले को, एडवांस दिया है, वो जनरली बिल लिख रहा है सामने वाले पे और सामने वाला एक्सेप्ट कर रहा है। यहाँ पर देखिए एक्सेप्ट करने की जरूरत नहीं होती थी, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर मोस्टली क्या है, जो बायर लिख रहा है या जिसने एक तरीके से एडवांस लिया है तो वो सेलर पे लिख रहा है, तो सेलर बस क्या करेगा, उस बिल को अपने पास रख लेगा। तो आपको पता है कि इसमें जनरली क्या बोलते हैं कि एक रिटर्न इंस्ट्रूमेंट है जिसको किसने साइन किया है, मेकर द्वारा साइन किया गया है, ओके। और उस पर जनरली हम बोल सकते हैं कि, अ, बैंक नोट, करेंसी नोट ये नहीं आते हैं। तो ये सारा पार्ट मैंने कवर कर लिया था। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपने कवर किया था। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो पर्टिकुलर ये पूरा पॉइंट कवर कर लीजिए, आपको पूरा का पूरा पॉइंट आ जाएगा समझ में। देखिए याद रखना कि जो एक तरीके से मेकर ने साइन किया है तो वो किसको पे करेगा अमाउंट, एक सर्टेन पर्सन को या उसके ऑर्डर पर एक सर्टेन पर्सन को पे करेगा, या इंस्ट्रूमेंट के बियरर को भी पे कर सकता है। अगर उसमें जनरली आपको पता है कि नाम नहीं लिखा हुआ और आपको पता है कि अगर वो आगे एंडोर्स होते जाते हैं होते जाते हैं एक पार्टी से दूसरे पार्टी की तरफ, तो लास्ट में जिस पार्टी के पास है मैच्योरिटी से पहले जनरली वो क्या करेगा, बियर करेगा, यानी उसके पास पड़ा हुआ है और वो सामने वाले से क्या करेगा, पेमेंट ले लेगा। बिल्स ऑफ एक्सचेंज में क्या होता है, यहाँ पे जो माल बेचता है जिसको पैसा लेना है जनरली वो बिल लिखता है, तो इसमें जनरली ऑर्डर आता है, एक डायरेक्शन आता है कि डायरेक्टिंग टू पे, मैं आपको डायरेक्शन दे रहा हूँ कि मुझे पे कीजिए या मेरे बिहाफ पे मैं एक पर्सन को दे रहा हूँ, यानी एक पर्सन को अथॉरिटी दे रहा हूँ, आप उसको पे कीजिए, यानी मेरे ऑर्डर पर उस सर्टेन पर्सन को आपको पे करना है या इंस्ट्रूमेंट के बियरर को पे करना है। अब देखिए इस तरीके से हम कवर कर रहे हैं कौन सा चेक का पार्ट। अब देखिए चेक से पहले अनअकैडमी की तरफ से आपके लिए कुछ स्पेशल पार्ट। देखिए आपको पता है कि आप पेपर 1 और पेपर 2 की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको एक परफेक्ट स्टडी पार्टनर चाहिए N T A U G C NET के लिए। तो हर मंडे को बैचेस अनअकैडमी के द्वारा लगाए जाते हैं, तो आप वो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका एनरोल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप कम्पीट कर रहे हैं बहुत सारे एस्पिरेंट के साथ और आप उसमें से अलग दिखना चाहते हैं, तो अनअकैडमी आपके लिए क्या लेके आता है, उसके लिए ही आपके लिए अलग अलग टाइप के बैचेस लेके आता है, जिससे आपका कोर्स परफेक्ट ढंग से कंप्लीट हो सके और जो भी बेसिक कॉन्सेप्ट से लेके एडवांस कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो सके। इसी के लिए आपको पता है कि प्लस सब्सक्रिप्शन का आपको एक्सेस मिल जाता है अनअकैडमी में, जहां पर इंडिया के बेस्ट एडुकेटर आपको इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस प्रोवाइड करते हैं, लाइव टेस्ट एंड क्विजेज होते हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज एंड पीडीएफ आपको मिलती है। और देखिए आपको पता है कि आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी है, जिसमें आपको पर्सनल कोच मिल जाता है, स्टडी प्लानर मिल जाता है, study booster session, dedicated doubt learning और इसी तरीके से preparatory study material, unlimited practice, structured courses और साथ में इंटरव्यू प्रिपरेशन से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपको सारी की सारी मिल जाती है। आप देख सकते हैं यह इंडिया के बेस्ट एडुकेटर जो कि आपको पूरा का पूरा कोर्स कवर कराएंगे आपके एक तो स्पेसिफिक सब्जेक्ट से रिलेटेड और कॉमन पेपर से रिलेटेड। तो देखिए यहाँ पे तलवीर सिंह, नवदीप कौर, अभिषेक कुमार झा, तानिया भाटिया, रीता रानी, ये सारे आपको नाम दे रखे हैं। इस तरीके से और भी एडुकेटर है जो आपको क्या कर रहे हैं, बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए बैचेस, कंप्लीट एमसीक्यूज बैचेस है, एक्सीलेंस बैच, एमसीक्यूज बैच, इसी तरीके से टॉपिक से रिलेटेड बैचेस भी हैं कि आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं। अब देखिए इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों में है, duration three month, six month, twelve month, twenty four month. तो आप अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग और अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग कोई सा भी पर्टिकुलर ड्यूरेशन ज्वाइन कर सकते हैं। आपको लग रहा है कि थ्री मंथ तो थ्री मंथ, आपको लग रहा है कि मुझे नहीं, मुझे और तैयारी करनी है तो सिक्स मंथ, उस अकॉर्डिंग आप ज्वाइन कर सकते हैं पेपर वन और पेपर टू का पार्ट। पीडीएफ नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन है, टेस्ट सीरीज है और आपको मैंने आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बारे में बताया हुआ है, पिछली वीडियोज में भी बताया हुआ है। तो अभी आप अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। देखिए यार ना, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जहां पर आपका गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन आएगा, वहां से आप सब्सक्रिप्शन लीजिए। आपको ऑप्शन आएगा one month, three month, six month, twelve month, twenty four month और फीस भी आपको दे रखी होगी। लेकिन अगर आप Chirag N T referral code enter करते हैं तो आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। तो प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पर अभी एनरोल कीजिए और टेन परसेंट ऑफ पाइए Chirag N T A referral code enter करके। ओके, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वहां से आप देख सकते हैं। अब देखिए हम बात कर रहे हैं किसकी, चेक की बात कर रहे हैं। देखिए चेक एक तरीके से बिल्स ऑफ एक्सचेंज का पार्ट ही है। वैसे एक बार मैं आपको स्पेसिमेन दिखा देता हूँ। वैसे आपको तो पता ही है चेक क्या होता है, क्योंकि आपके पास ही जनरली है, आपका भी कहीं ना कहीं अकाउंट खुला हुआ है, तो आपको पता है कि चेक जनरली कैसा होता है। तो देखिए एक स्पेसिमेन है जिसमें क्या बोल रहा है कि डेट लिखी हुई है, जिस डेट पे एक तरीके से चेक लिख लिया जाता है तो आपको पता है कि उसके बाद वो तीन महीने तक वैलिड रहता है। ऐसे मोस्टली बोला जाता है, लिमिटेशन बोली जाती है ना टाइम की, तो आपको पता है कि तीन महीने में आपको वो चेक लगाना पड़ता है जिससे वो क्लियर हो सके, या आपने जिसको दिया है सामने वाली पार्टी को, तो जिस डेट को लिखा गया उसके तीन महीने के अंदर वो सामने क्या करती है, बैंक में डाल देती है, ठीक है, डिपॉजिट कर देती है, जिससे उसका चेक क्या हो जाता है, क्लियर हो जाता है। तो पे यहाँ पर हम पार्टी का नाम लिख देंगे जिसको जनरली देना है। आपको पता है कि एक क्रॉस चेक होते हैं और एक अनक्रॉस होते हैं। कहने का मतलब उसमें कुछ भी लाइन्स वाइन्स नहीं होती है लिखी हुई, ट्रांसवर्स लाइन बोलते हैं इस तरीके की, वो लाइन जनरली नहीं होती। इसको आज हम समझेंगे। तो आपको पता है कि यहाँ पे अगर सेल्फ चेक मैंने बोल दिया या यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा, तो उस केस में आपको पता है कि कोई भी पर्सन जो बियरर है वो जाके बैंक में चेक जाके लगा लेगा और सामने वाले से क्या कर लेगा, यानी बैंकर से क्या करेगा, कैश लेके आ जाएगा। यहाँ पे अकाउंट नंबर होता है, वैसे ही आपने यहाँ पे देखा होगा कि यहाँ पे चेक नंबर होता है जो कि जनरली छः डिजिट का होता है। वैसे ही आईएफएससी कोड भी आपको जनरली यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो इसलिए कभी-कभी आपसे क्या होता है, कुछ पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन में कैंसिल चेक भी मांगा जाता है, क्योंकि आपको पता है कि आपने जैसे मैंने एजेंसी ली तो सामने वालों को सब डिटेल चाहिए मेरे बैंक की, तो इसमें सब अवेलेबल हो जाती है, बैंक अकाउंट नंबर अवेलेबल हो जाता है, आईएफएससी कोड अवेलेबल हो जाता है, तो वो सारा पार्ट अवेलेबल हो जाता है। या बैंक का नाम आ गया, यहाँ पे देखिए सिग्नेचर पार्ट आ गया, तो एक ऑथराइज पर्सन मेरे क्या हो जाएंगे, साइन हो जाएंगे, क्योंकि जनरली मैंने क्या करा, मैंने चेक इशू करा है। तो देखिए जब भी हम क्या बोलते हैं कि चेक इशू हमने किया यानी चेक लिखा है, तो वो किस पे लिखा है, बैंक पर लिखा है। किस पे लिखा है, बैंक पर लिखा हुआ है। तो इसका मतलब क्या, हमने लिखा है तो हम ड्रॉवर हो गए, ओके, और बैंक क्या हो गया, ड्रॉई हो गया। अब देखिए इसको ऐसे समझ सकते हो आप कि मान के चलिए कि मैं ए हूं और मैंने किससे माल खरीदा, बी से माल खरीदा। मेरा एक बैंक है एसबीआई, ओके, और बी का जो बैंक है वो है आईसीआईसीआई। नॉर्मल एग्जांपल, मेरे वैसे दोनों में अकाउंट है, लेकिन मैं एक एग्जांपल के फॉर्म में आपको बता रहा हूँ कि ए क्या है जिसका एसबीआई बैंक है और बी क्या है जिसका आईसीआईसीआई बैंक है। देखो ए ने क्या कर रखा था, बी से माल खरीद रखा था, तो इसका मतलब क्या है, ये बायर है और बी क्या है, सेलर। अब ए ने क्या करा, अपना चेक इशू करा, चेक लिखा, तो चेक जब उसने ड्रॉन किया तो वो ड्रॉन ऑन किस पे करेगा, एसबीआई बैंक पे, ठीक है। अब आपको पता है कि जैसे उसने वो चेक किसको दे दिया, बी को दे दिया, तो बी क्या करेगा, उसको अपने आईसीआईसीआई बैंक में जमा कर देगा, ओके। जैसे ही वो आईसीआईसीआई बैंक में जमा करेगा तो एक क्लियरिंग सिस्टम होगा आरबीआई का, आपको पता है, एक क्लियरिंग साइकिल चलेगी जिसमें आपको पता है कि ट्रंकेटेड चेक भी हो सकता है या नॉर्मल एक फिजिकल मूवमेंट भी हो सकती है। देखो जब फिजिकल मूवमेंट होती है तो टाइम लगता है, तो उसको कवर करने के लिए एक तरीके से क्या होगा, ट्रंकेटेड चेक को इलेक्ट्रॉनिक इमेज में कन्वर्ट कर दिया गया। यानी आजकल क्या होता है कि वो क्लियरिंग साइकिल सिस्टम पूरा बीच में हटा दिया गया जिससे फिजिकल कॉस्ट कम हो सके। तो आपको पता है कि बीच में क्लियरिंग साइकिल चलती है और आईसीआईसीआई बैंक क्या करता है, उस चेक को लेता है, देखता है और सामने वाले को बोल देता है कि देखो इसने क्या करा था, चेक लिखा था, यानी एसबीआई बैंक को बोल देगा कि इसने चेक लिखा था, तो आपके अकाउंट में से पैसे कम हो जाएंगे जो कि ए ने जमा कर रखे हैं और हमारे अकाउंट में चले जाएंगे। तो एक क्लियरिंग साइकिल चलती है, ये हो गया। तो इसके में से कम हो जाएंगे एसबीआई बैंक में से और आईसीआईसीआई बैंक में आ जाएंगे और बी के अकाउंट में आ जाएंगे, क्योंकि आपको बताया कि बी के बिहाफ पर कौन कर रहा है, आईसीआईसीआई बैंक है, और ए के बिहाफ पर कौन है, एसबीआई बैंक है, ओके। तो यहाँ पर ये बायर यही बोल रहा है कि मैं ड्रॉवर हूँ और मैंने किस पर लिखा है, एसबीआई बैंक पे लिखा है, तो यह है ड्रॉई, ओके। और जिसको पैसा मिल रहा है वो जनरली कौन हो गया, पेई। तो आपको पता चल गया कि इसमें कितनी पार्टीज हो गई, इसमें तीन पार्टीज हो गई, ओके। तो यहाँ पे याद रखना कि चेक एक तरीके से किसका टाइप है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज का टाइप ही है। पर आप याद रखना जब हम बिल्स ऑफ एक्सचेंज की बात कर रहे हैं डिफरेंस तो होता ही है। तो बिल्स ऑफ एक्सचेंज में जब भी जिस पर लिखा जाता है वो कोई भी हो सकता है, लेकिन चेक पर जिस पर लिखा जाता है वो एक स्पेसिफाइड बैंकर ही होता है। और देखिए चेक जनरली क्या होता है, पेबल ऑन डिमांड ही होता है, याद रखना पेबल ऑन डिमांड ही होता है। आपको पता है कि अगर आपने एक जून 2021 का चेक लिखा, तो आपको पता है कि 1 जून 2021 का चेक लिखा, सामने वाले को दिया, तो वो जब भी बैंक में जाएगा वो क्लियर हो जाएगा फटाफट। आजकल तो फास्ट क्लियरिंग सिस्टम है, तो कभी-कभी क्या होता है आपका ही बैंक है और लोकल सिस्टम है, यानी आपका ही बैंक है और वही आपको चेक मिला उसी बैंक का, तो जनरली क्या होता है उसी दिन क्लियर हो जाता है। तो आपको पता है कि फास्ट क्लियरिंग सारा सारा का सारा पार्ट हो जाता है। तो 1 जून 21 को जैसे ही क्या करा आपने चेक लिखा, तो सामने वाले जिसको भी आप चेक दोगे वो जल्दी क्या करेगा, क्लियरिंग कर देगा, वो जैसे ही बैंक में डालेगा क्लियर हो जाएगा। तो आपको पता है कि वो पेबल ऑन डिमांड है, उसमें कोई 3 दिन वीन दिन ग्रेस के नहीं जुड़ते हैं, कोई स्पेसिफिक टाइम नहीं होता कि 4 महीने का बिल लिखा, 6 महीने का बिल लिखा। वो जनरली किसमें होता है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में होता है। बिल्स ऑफ एक्सचेंज में क्या होगा, जनरली एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड होगा, फ्यूचर टाइम होगा, या आपको पता है कि पेबल ऑन डिमांड होगा, दोनों हो सकते हैं। लेकिन चेक में सिर्फ पेबल ऑन डिमांड होगा, उसके अदरवाइज कभी भी एक्सप्रेसली एक्सप्रेस नहीं होगा कि ऐसे पे करना है वैसे पे करना है, सिर्फ डिमांड पर ही होगा, ओनली केस। ओके, आप समझ गए होंगे। तो देखिए यहाँ पे ये बोल रहा है चेक is a bills of exchange drawn on a specified banker, ठीक है। तो यहाँ पे किसने लिखा, यहाँ पे जैसे मैंने लिखा, ए ने लिखा, तो ए कौन हो गया, ड्रॉवर। किस पे लिखा, एक स्पेसिफाइड बैंकर। देखिए जब भी बैंकर आता है तो कौन से बैंकर हो गए, आईसीआईसीआई बैंक, पीएनबी बैंक, जहां पर एक तरीके से आपका करंट अकाउंट खुला हुआ है, क्योंकि हम कमर्शियल ट्रांजेक्शन की बात कर रहे हैं mostly. And not express to be payable otherwise than on demand. इसका मतलब क्या है कि सिर्फ वो पेबल होगा डिमांड पे ही। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो ये पढ़ लेना कि चेक जो कि एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज है, ड्रॉन ऑन स्पेसिफाइड बैंकर, किस पे लिखा गया, स्पेसिफाइड बैंकर पर, जिसको हम बोलते हैं drawee, payable on demand, payable on demand. कहने का मतलब जिस भी पार्टी के पास चेक है, जैसे हमने बोला कि हम बायर है, सामने वाला सेलर है, तो सेलर के पास चेक है तो वो क्या करेगा, अपने बैंक में जाएगा और क्लियर करके आ जाएगा, ठीक है। And it include the electronic image of truncated cheque and a cheque in the electronic form. जैसे मैंने आपको भी बताया कि ए का एसबीआई बैंक है, तो आप, आपको पता है कि बी का आईसीआईसीआई बैंक है, ये मैंने आपको एग्जांपल दिया। तो आपको पता है कि जैसे एसबीआई बैंक का चेक ए ने किसको दिया, बी को दिया, तो बी क्या करेगा, अपने बैंक में जमा कराएगा। तो फिर एक क्लियरिंग साइकिल चलेगी, जो कि आपको पता है कि आरबीआई या तो मैनेज करता है या आरबीआई के थ्रू एक तरीके से क्लियरिंग साइकिल चलती है। तो ट्रंकेटेड चेक का मतलब क्या हो गया कि देखो चेक को बीच में से ही काट दिया गया और उसको इलेक्ट्रॉनिक इमेज में कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब उसकी फिजिकल मूवमेंट को रोक दिया गया, क्योंकि फिजिकल मूवमेंट से क्या लगती है, कॉस्ट लगती है, टाइम कंज्यूम होता है, आपको पता है। क्लियरिंग होने में पहले टाइम लगता था, लेकिन आजकल क्या होता है उसको इलेक्ट्रॉनिक इमेज में कन्वर्ट कर दिया गया। आपको पता है कि चेक एक कागज़ का टुकड़ा, एसबीआई बैंक का पार्ट, वो कहाँ जमा हो गया, आईसीआईसीआई बैंक में जमा हो गया, क्योंकि बी, बी जो सेलर है उसने जमा करा दिया। उसके बाद उसका क्लियरिंग पार्ट होगा, एसबीआई बैंक से कम होगा पैसा और आईसीआईसीआई बैंक में जमा हो जाएगा, जिससे वो बी के अकाउंट में आ जाएगा। तो वो सारी एक साइकिल है, उसको एक इलेक्ट्रॉनिक इमेज में कन्वर्ट कर दिया गया। या ई चेक भी होते हैं, आपको बताएं, and a cheque in electronic form. Generally 2015 में अमेंडमेंट हुई थी, उसमें इसको कवर कर लिया गया था। ओके, तो यहाँ पे देखिए एक्सप्रेशन क्या बोल रखा है, banker include any person acting as a banker and any post office saving bank, section 3, ठीक। और याद रखिए मैंने क्या बताया, पेबल ऑन डिमांड ही है, इसके अलावा जनरली नहीं चलेगा, क्योंकि बिल्स ऑफ एक्सचेंज में क्या होता है, कुछ भी हो सकता है, एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड भी हो सकता है, उस मैच्योरिटी पर जनरली क्या करना पड़ता है, 3 दिन ग्रेस के जोड़ने पड़ते हैं, जबकि चेक में ऐसा केस नहीं होता, ये याद रख लेना। तो समझ में आया होगा आपको।
अब देखिए एक्सप्लेनेशन की बात कर रहा है तो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन पे ज़्यादा जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये तो क्या है एक्स्ट्रा पार्ट है, आपको ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है, आपने ऊपर कवर कर लिया काफ़ी है। लेकिन फिर भी देखिए क्या बोल रहा है कि ई चेक क्या होता है, जिसमें कंप्यूटर रिसोर्स का यूज़ किया जाता है, और याद रखना कि इसमें डिजिटल सिग्नेचर होते हैं, चाहे वो बायोमेट्रिक सिग्नेचर हो चाहे नहीं हो, लेकिन डिजिटल सिग्नेचर होते हैं जो कि एक सिक्योर्ड सिस्टम के साथ होते हैं। और साथ में क्या बोल दिया, एसिमेट्रिक क्रिप्टो सिस्टम और इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर होते हैं, जैसा भी केस हो। अब देखिए ये तो आप किसमें पढ़ेंगे, आईटी एक्ट 2000 में कवर करेंगे। तो जब आईटी एक्ट का पार्ट कवर करूंगा उसमें आपको बता दूंगा कि एसिमेट्रिक क्रिप्टो सिस्टम क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर क्या होता है, वो थोड़ा थोड़ा पार्ट आपको पता चल जाएगा। ट्रंकेटेड चेक मैंने आपको बताई थी क्या होता है कि देखिए क्या बोल रहा है, क्लियरिंग साइकिल के दौरान जिनको ट्रंकेटेड किया गया, एक तरीके से जो फिजिकल मूवमेंट है उसको रोक दिया गया, उसको काट दिया गया और उसकी जगह उसको इलेक्ट्रॉनिक इमेज में कन्वर्ट कर दिया गया। तो कह रहा है ये किसने कन्वर्ट किया, either by the clearing house और by the bank whether paying और रिसीविंग पेमेंट। ठीक है, अभी जैसे मैंने आपको क्या बताया कि एसबीआई बैंक क्या कर रहा है, एसबीआई बैंक का चेक लिखा ए ने और किसको दिया, बी को दिया। अब आपको बताया कि वो किसके पास आया, आईसीआईसीआई बैंक के पास आया। तो आईसीआईसीआई बैंक क्या कर रहा है, अमाउंट रिसीव करेगा, किससे करेगा, आईसीआईसीआई बैंक से रिसीव करेगा। तो बीच में क्लियरिंग हाउस है, बीच में क्लियरिंग साइकिल चल रही है, जो कि कौन करेगा, या तो आ, हम बोल सकते हैं कि आरबीआई के थ्रू मैनेज किए गए बैंक, या बीच में ही जो क्लियरिंग हाउसेज है वो करेंगे। Immediately on generation of an electronic image for transmission substituting the further physical movement of the cheque in writing. तो इसका मतलब क्या है, जो चेक इन राइटिंग राइटिंग था, जो एक कागज का टुकड़ा था, उसको सब्स्टिट्यूट कर दिया गया, उसको रिप्लेस कर दिया गया और उसकी जगह उसको इलेक्ट्रॉनिक इमेज में कन्वर्ट कर दिया गया। तो यहाँ पे ये बोल रखा है। अब देखिए क्लियरिंग हाउस का मतलब क्या है, clearing house manage by the RBI और एक clearing house recognise as such by the RBI. तो या तो आरबीआई खुद मैनेज करेगा या आरबीआई क्या करेगा, एक अथॉरिटी दे देगा और रिकॉग्नाइज कर लेगा कि ये क्लियरिंग हाउस है जो कि अलग अलग बैंकों के क्या कर रहे हैं, आपस में ट्रांजेक्शन को क्लियर करने का काम कर रहे हैं। एक बैंक रिसीव करेगा, दूसरा बैंक क्या करेगा, पे करेगा, तो बीच में क्लियरिंग सिस्टम हो गया। वैसे देखिए जो एसिमेट्रिक क्रिप्टो सिस्टम है, कंप्यूटर रिसोर्स है, डिजिटल सिग्नेचर है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर है, ये सारी मीनिंग किसमें आएगी आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में आएगी। ओके, तो ये तो बाद में कवर करेंगे। अब देखिए यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि पर्टिकुलर मैंने क्या बताया कि जब कंबाइंड आपको पता है कि सेक्शन फोर प्रोमिसरी नोट से रिलेटेड है, याद रखना मैंने आपको बताया था। सेक्शन फाइव किससे, बिल्स ऑफ एक्सचेंज से रिलेटेड है, और सेक्शन सिक्स किससे रिलेटेड है, चेक से रिलेटेड है। ओके, तो आपको ये बताया कि जो बिल्स ऑफ एक्सचेंज और चेक का पार्ट है वो थोड़ा सिमिलर लगता है, लेकिन यहाँ पे वही थोड़ा सा डिफरेंस बताया है कि ये बोल रहा है कि it tells us that a bills of exchange is a negotiable instrument in writing containing an instruction to a third party to pay a stated sum of money at a designated future date. अब देखो इसको अगर आप ब्रेक करोगे और एक और पढ़ लेता हूँ, और ऑन डिमांड, तो देखिए यहाँ पे एक फ्यूचर डेट हो गई या ऑन डिमांड हो गई। जब आप ऊपर मीनिंग कवर करोगे, जो मैंने ऊपर शुरू शुरू में कवर की थी, तो सेम वही आपको दिख रही है कि जहाँ पे एक राइटिंग इंस्ट्रूमेंट है जिसको साइन किसने करा है, ड्रॉर ने साइन किया है, जो इंस्ट्रक्शन दे रहा है डायरेक्टिंग टू पे, एक अनकंडीशनल ऑर्डर है कि भाई मैं आपको ऑर्डर दे रहा हूँ कि आप पे करो। अब यहाँ पे थर्ड पार्टी कौन हो गई, आपको पता है कि जिस भी पर्सन पे हमने लिखा है कि हम आपको ऑर्डर दे रहे हैं, आपको पता है कि एक सेलर बायर को माल बेचता है, तो बायर क्या हो गई, थर्ड पार्टी हो गई कि उसको इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। अब देखिए बीच में तो बहुत बार एंडोर्स हो ही सकता है, या आपको पता है कि फ्यूचर डेट से पहले ही, मैच्योरिटी से पहले ही अलग अलग पार्टी को एंडोर्स हो सकता है, क्योंकि वो बियरर हो भी, बियरर भी हो सकता है, किसी पर्टिकुलर पर्सन के नाम पे भी हो सकता है, या उसके ऑर्डर पर किसी सर्टेन पर्सन के नाम पे भी हो सकता है। इसी तरीके से डिमांड पे भी हो सकता है। डिमांड का मतलब क्या हुआ, जब भी पर्सन ने मांगा आपको देना पड़ेगा। हाँ, उसमें तीन दिन ग्रेस के जुड़ जाएंगे तो वो तीन दिन मिल जाते हैं, लेकिन चेक में ऐसा नहीं होता। चेक एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज है, लेकिन वो किस पे लिखा गया, बैंकर पे लिखा गया। इसका मतलब बैंकर कौन हो गया, आपको पता है ड्रॉई है। और पेबल ऑन डिमांड, इसका मतलब जैसे ही उसको लगाया गया वो एक तरीके से क्लियर हो जाएगा। और याद रखना कि इसमें कोई मैच्योरिटी वैच्योरिटी का पीरियड आपका नहीं होगा। हाँ, लिमिटेशन है। लिमिटेशन का मतलब क्या है कि जो चेक की वैलिडिटी रहेगी वो क्या रहेगी आपकी, तीन महीने की जनरली रहती है। ये फॉर्मेट बता दिया। अब जो कवर कर रहे हैं वो क्या कवर कर रहे हैं हम, टाइप्स ऑफ चेक कवर कर रहे हैं। अभी तक तो मेरे हिसाब से आपको दिक्कत नहीं हुई होगी। अब देखिए चार्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग दे रखा है, तो आप मोस्टली याद रखना कि ये क्रॉस चेक का आपका पार्ट है, इसका कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है। ये तो कहीं से मिला था तो इस चक्कर में मैंने कवर कर लिया कि टाइप्स ऑफ चेक में मार्क चेक और क्रॉस चेक। पर इंडिया में आप जनरली देखोगे दो टाइप की क्रॉसिंग होगी, जनरल और स्पेशल क्रॉसिंग। मार्क चेक तो एक, एक तरीके से आप ऐसे बोल सकते हो कि जो पेमेंट के लिए अच्छे हैं, जिसकी एक्सेप्टेंस की भी नीड नहीं होती, एक्सेप्टेंस की भी नीड नहीं होती है, ऐसे जनरली मार्क चेक है जो कि बाहर चलते हैं। हमारे यहाँ पे जनरली हम क्या बोलेंगे, क्रॉस चेक का पार्ट आता है। क्रॉस चेक में जनरल क्रॉसिंग आती है और स्पेशल क्रॉसिंग आती है। देखिए जनरल और स्पेशल में क्या फ़र्क है, जब भी आप जनरल क्रॉसिंग का पार्ट देखोगे तो ट्रांसवर्स लाइन होती है, ठीक है, लेकिन जब स्पेशल क्रॉसिंग का पार्ट देखोगे तो उसमें बैंक का नाम भी आ जाता है। जैसे अगर मेरा आईसीआईसीआई बैंक में अकाउंट है तो यहाँ पे आईसीआईसीआई भी लिख सकता हूँ, अगर एसबीआई तो एसबीआई भी लिख सकता हूँ, ठीक है। ये मैं आपको बताऊंगा अभी स्पेसिफिकली। तो जनरल क्रॉसिंग में जनरली देखिए आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको दिख रहा है स्पेसिमेन, एक बार आप देख लीजिए। आपको ये चार टाइप दिख रहे हैं, कहीं ना कहीं आपने कवर किए होंगे, आपको ध्यान होगा। देखिए आपको मैंने क्या बताया, यहाँ पर ये दे रखा है, एक तो ट्रांसफर्स लाइन दे रखी है ये वाली, फिर आपको दे रखी है अकाउंट पे ही। इससे आप मोस्टली क्या होंगे, आपको सबको पता होगा कि जनरली आपने यूज़ किया होगा या आपके फादर ने भी आपको चेक दिया होगा, तो जनरली उसमें अकाउंट पे ही लिखा हुआ होगा और फादर का नेम लिखा हुआ होगा, तो इसका मतलब क्या, वो उनके अकाउंट में ही डिपॉजिट होता है। देखिए पहले इसका बता देता हूँ कि जब आपकी नॉर्मल ये लाइन दे रखी है तो एक चेक का स्पेसिमेन ऊपर याद रख लीजिए। देखिए याद रखना कि जनरली जो ये लाइन होती है वो क्या होती है, इस साइड होती है, लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड पे, अपर हैंड पे होती है। तो याद रखना मोस्टली इस साइड ही लोग क्या करते हैं, ट्रांसवर्स लाइन बना लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे मान के चलिए मैं बोलता हूँ कि मैंने लिख दिया पे टू नामदेव, जैसे नामदेव हमारे साथ लाइव जुड़े हुए, तो यहाँ पे लिख दिया पे टू नामदेव। अब नामदेव और सरनेम लिख दिया या नामदेव लिख दिया तो आपको पता है कि उनका अकाउंट नामदेव का उस नाम से खुला हुआ होगा। वो अपने बैंक में जाएगा और आपको पता है कि अगर ट्रांसफर्स लाइन है उसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ तो उस केस में क्या कर सकता है, वो अपने अकाउंट में डिपॉजिट भी करा सकता है इस चेक को, अपने अकाउंट में डिपॉजिट भी करा सकता है और उसी वक्त चाहे तो कैश भी ले सकता है। याद रखना, इसका मतलब ये है कि वो अकाउंट में डिपॉजिट भी करा सकता है और कैश भी लिख सकता, कैश भी ले सकता है। लेकिन अगर इस पे अकाउंट पे ही लिखा होता तो इसका मतलब क्या है, उसके अकाउंट में ही डिपॉजिट होगा, वो एनकैश नहीं करा सकता। अब वो अपने किसी भी बैंक में जा सकता है, नामदेव का चाहे कितना भी, देखो मैंने अगर चेक दिया, मेरा एसबीआई में है, ठीक है, नामदेव के दो बैंक है, एक्सिस बैंक है और आईसीआईसीआई है। अब वो किसी भी बैंक में जा सकता है जहां पर उसको जमा कराना है, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको ऑनलाइन पेमेंट करता हूं तो मैं क्या बोलूँगा कि आपका कौन सा बैंक अकाउंट है, आप बोलोगे मेरे दो हैं, तो हम बोलेंगे कि कोई सी भी डिटेल दे देना। वैसे ही जब भी चेक अगर मैंने लिखा तो वो आपके ऊपर है कि आप किस बैंक में जमा करा के आ रहे हो, ठीक है। पर याद रखना अगर वो अकाउंट पे ही है तो इसका मतलब क्या है, आप उस वक्त उसको एनकैश नहीं कर सकते हो, बाद में एटीएम से निकाल लोगे, बाद में विड्रॉल स्लिप भर दोगे, वो निकाल लोगे। लेकिन अगर आपने अकाउंट पे ही लिखा हुआ देखा है तो इसका मतलब क्या है, आपके अकाउंट में पहले जमा होगा। तो अगर मैंने नामदेव को चेक दिया, नामदेव अपने बैंक में जाएगा, किसी में भी एक्सिस या आईसीआईसी में, जैसे ही वो चेक क्या करेगा उस बॉक्स में डालेगा, ड्रॉप बॉक्स में, या आजकल तो ऑप्शन भी आ गए, मशीन से आ गई है, तो जैसे ही करेगा तो उसका वो क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा और उसके अकाउंट में चले जाएगा। किसमें चले जाएगा, अकाउंट में चला जाएगा। तो यहाँ पे यही बात कर रहा है। वैसे ही देखो आपको दे रखा है एंड कंपनी। एंड कंपनी का मतलब क्या है, जिस पर एंड कंपनी लिख दिया गया उस पर कंपनी के अकाउंट में ही जाएगा। कहने का मतलब फॉर्म हो गई या कंपनी हो गई, उनके अकाउंट में ही जाएगा और कोई जो मैनेजर, डायरेक्टर या पार्टनरशिप फॉर्म का जो पार्टनर है वो उसका फायदा नहीं उठा सकेगा कि ये नहीं कि उसमें क्या करेगा वो अपना नाम लिख देगा या अकाउंट पे लिख देगा, ऐसा नहीं लिख सकता। तो जहां पर एंड कंपनी लिख दिया इसका मतलब क्या है, वो कंपनी के ऑफिशियल अकाउंट में जाएगा या फर्म के ऑफिशियल अकाउंट में ही जाएगा। फिर देखिए आपका आ रहा है नॉट नेगोशिएबल. ये बहुत अच्छा है, एक तरीके से क्या होता है, सामने वाले को टाइटल नहीं देता या डिफेक्टिव टाइटल है तो सामने वाला क्या कर सकता है, इस ऑप्शन को यूज नहीं कर पाता। यानी इसमें एक एग्जांपल के फॉर्म में बोलूं, देखिए जब भी नॉट नेगोशिएबल आता है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो नेगोशिएबल नहीं हो सकता या ट्रांसफर नहीं हो सकता। याद रखना वो एंडोर्स भी हो सकता है और ट्रांसफर भी हो सकता है। यहाँ पे नॉट नेगोशिएबल का मतलब क्या है कि एक जो टाइटल है वो सामने वाले को हम दे रहे हैं, तो एक अच्छा टाइटल हम सामने वाले को दे रहे हैं। अगर एक डिफेक्टिव टाइटल है तो हम सामने वाले को नहीं दे सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आप अपने से अच्छा टाइटल किसी और वा-, सामने वाले को नहीं दे सकते। जो आपके पास अच्छा टाइटल है वो आप किसी और को नहीं दे सकते, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे इंग्लिश में बोला जाता है ना जनरली, मेरे को ध्यान थोड़ा सा क्या बोलते हैं, आ, हाँ, you can not transfer better title you ever have, you can not transfer better title you ever have. आपके पास जो भी बेटर टाइटल है वो आप किसी और को नहीं दे सकते, जनरली ये पार्ट होता है। तो कैसे एग्जाम्पल के फॉर्म में हम बोल सकते हैं कि देखिए एक एक्स नाम का पर्सन है, उसने वाई पे बिल लिखा, एक्स नाम का पर्सन है, उसने किस पे लिखा, वाई पर बिल लिखा। अब देखिए आपको पता है कि रास्ते में वाई पे बिल लिखा था, तीन महीने का बिल था और ये लॉस्ट हो गया वाई से। अब ये किसको मिला, एक जेड नाम के पर्सन को मिला, जेड नाम के पर्सन को मिला। और याद रखना कि उस पर क्या लिखा हुआ था, एक्स ने वाई पर बिल बोल रहा हूँ, चेक लिखा, ठीक, और चेक वाई को दे दिया। चेक रास्ते में लॉस्ट हो गया, किसको मिल गया, जेड को मिल गया। और याद रखना उस पर नॉट नेगोशिएबल लिखा हुआ था, क्या लिखा हुआ था, नॉट नेगोशिएबल लिखा हुआ था। जेड ने क्या कर दिया, किसी फोर्थ पार्टी को एंडोर्स कर दिया, तो हम बोल सकते हैं ए को एंडोर्स कर दिया। अब ए किसके बाद जाएगा, मैच्योरिटी पर, इसके बाद जाएगा, किस पे लिखा था, वाई पे लिखा था। तो मान के चलिए कि ए किसके बाद जाएगा, एक्स पे जाएगा और बोलेगा कि मेरा पेमेंट, ठीक है, इससे रिलेटेड मेरा पेमेंट, या चेक की बात मत कीजिए, बिल की बात कीजिए, क्योंकि चेक तो बैंक में जमा होगा। नॉर्मल बिल का एग्जांपल ले लीजिए, सबसे बढ़िया बिल का एग्जांपल ये, अच्छा, अच्छे से अच्छा एग्जांपल। तो देखिए, देखो जैसे एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज के पार्ट की मैं बात कर रहा हूँ कि एक्स ने वाई पर बिल लिखा है, उस पर नॉट नेगोशिएबल लिखा हुआ है, ठीक है। अब वाई ने अपने पास वो बिल रखा हुआ था लेकिन वो खो गया और जेड को मिल गया। जेड ने क्या कर दिया, वो ए को एंडोर्स कर दिया। अब देखिए नॉट नेगोशिएबल है तो उस केस में ए एक्स से रिकवर नहीं कर सकता, क्योंकि उस पर क्या लिखा हुआ था, नॉट नेगोशिएबल है। क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे एक डिफॉल्ट केस है, ये गुड फेथ में नहीं आया है, क्योंकि जेड को मिल गया। जेड को क्या करना चाहिए था, उस पर्सन को ढूंढना चाहिए था, उसको किसी और को एंडोर्स नहीं करना चाहिए था, उसने ए को कर दिया। अब ए को एक तरीके से इस पर जरूरी नहीं कि अच्छा टाइटल मिल सके, ठीक। तो उस केस में हम बोल सकते हैं कि ए एक्स से रिकवर नहीं कर सकता। उस पर अगर नॉट नेगोशिएबल नहीं लिखा होता तो उस केस में ए एक्स से पैसे रिकवर कर सकता था, लेकिन अब रिकवर नहीं कर सकता, ठीक। तो यहाँ पे ये पार्ट आ गया। अब देखिए स्पेशल क्रॉसिंग का पार्ट है। स्पेशल क्रॉसिंग में क्या होता है, मैंने क्या बताया कि अगर आपकी ट्रांसफर्स लाइन और कुछ नहीं लिखा हुआ तो उस पर जनरली बैंक का नाम लिखा हो सकता है। देखिए क्या होता है कि मान के चलिए अगर एग्जाम्पल के फॉर्म में बोलते हैं कि ए एक सेलर है, उसने बी को क्या करा, बायर को बिल लिखा, बायर ने एक्सेप्ट कर लिया, आपको पता है। अब ए को अगर पैसों की जरूरत होती है तो वो क्या करेगा, किसी और को एंडोर्स भी कर सकता है। क्या कर सकता है, एंडोर्स भी कर सकता है। उस पर ट्रांसफर्स लाइन थी, इसका मतलब क्या हो गया, अगर मान के चलिए कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, चेक की बात कर रहा हूँ, तो चेक पे क्या थी आपकी ट्रांसफर्स लाइन थी, तो इसका मतलब क्या हो गया कि जिस पर्सन को एक तरीके से मिलेगा, आपको पता है कि ए ने माल बेचा है और बिल लिखा, चलो बिल की बात मत कीजिए क्योंकि हम चेक का एग्जांपल ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्रॉसिंग की बात कर रहे हैं। तो बी ने क्या करा, चेक दिया किसको, ए को दिया, ठीक। और आपको पता है कि उस पर ट्रांसफर्स लाइन थी। अगर उस पर ए का बैंक मान के चलिए एस बी आई है और ए क्या करता है, उस पर एस बी आई लिख देता है, तो इसका मतलब क्या है कि वो एक स्पेशल क्रॉसिंग का पार्ट हो गया। अगर अकाउंट पे ही है तो आपको पता है कि वो ए के अकाउंट में जाएगा, लेकिन अगर एस बी आई लिख दिया तो एस बी आई में जाएगा। आप सोचिए अगर ए के चार बैंक है, एस बी आई है, पी एन बी है, एक्सिस है, आई सी आई सी है, अगर ए उस पर लिख देता है आईसीआईसीआई तो वो कहाँ जमा होगा, आईसीआईसीआई में ही जमा होगा। तो एक स्पेशल क्रॉसिंग का पार्ट हो गया। किसका? एक स्पेशल क्रॉसिंग का पार्ट हो गया। तो यहाँ पे बोलता है कि जब भी आप जनरल क्रॉसिंग की बात करते हैं तो उसमें क्या हो सकता है, transverse line, and company, account payee, not negotiable. लेकिन साथ में अगर बैंक का नाम भी जुड़ जाता है, बैंकर का नाम भी जुड़ जाता है, तो वो क्या बन जाता है, स्पेशल क्रॉसिंग, या जिसको रेस्ट्रिक्टिव क्रॉसिंग बोलते हैं। क्यों? क्योंकि वो उसी अकाउंट में जमा होगा और कहीं जमा नहीं होगा। आपको पता है कि एक सेलर के चार अकाउंट है, लेकिन अगर उस पर लिखा हुआ है एसबीआई तो एसबीआई में ही जमा होगा और किसी बैंक अकाउंट में जमा नहीं होगा। तो एक तरीके से वो रेस्ट्रिक्शन दे देता है। तो यहाँ पे यही बोल रखा है, पढ़ के देख लीजिए। According to section 124 where a cheque bears across it face an entry of the name of a banker either with or without the word not negotiable, चाहे उसमें नॉट नेगोशिएबल हो चाहे नहीं हो, the cheque is considered to have been cross specially to the that banker. In the case a special crossing the addition of two parallel transverse line is not essential, though generally the name of bank to which the cheque is crossed specially is written between two parallel transverse line. देखिए बोल रहा है कि ट्रांसवर्स लाइन होना जरूरी नहीं है, लेकिन बैंक का नाम होना तो जरूरी है जब भी हम स्पेशल क्रॉसिंग की बात करेंगे। पर मोस्टली लोग क्या करते हैं, ट्रांसवर्स लाइन तो दे ही देते हैं और साथ में क्या करते हैं, बैंक का नाम भी लिख देते हैं, या अकाउंट पे ही लिखते हैं तो उसके साथ साथ बैंक का नाम भी लिख देते हैं। ओके, तो जनरली ये पार्ट है। पर देखिए अब मेन पार्ट ये आ गया सेक्शन 125 का, जो, जो कि जनरली क्रॉसिंग आफ्टर इशू। इसका मतलब क्या होता है कि अगर चेक क्रॉस नहीं किया गया तो उसको सामने वाला पर्सन क्या कर सकता है, क्रॉस कर सकता है, चाहे जनरली चाहे स्पेशली। याद रखना, स्पेसिफिकली भी कर सकता है और जनरली भी कर सकता है। कैसे बोल सकते हैं आप? देखिए जैसे मैंने बोला कि एग्जाम्पल बताया आपको, एक बार ये हटा देता हूँ। देखिए जनरल चेक था, आपको पता है, नॉर्मल चेक, इसमें कोई क्रॉसिंग नहीं है, तो ना इस पर जनरल क्रॉसिंग हो रखी है, चेक आप देखोगे। लेकिन जैसी मान के चलिए कि नामदेव को चेक मिला तो नामदेव क्या कर सकता है, उस पर लाइन खींच सकता है, उस पर अकाउंट पे ही लिख सकता है, ये भी हो गया। तो इसका मतलब क्या है, वो जनरल क्रॉसिंग कर सकता है। जनरल क्रॉसिंग में चाहे तो वो नॉर्मल क्रॉसिंग कर सकता है, या जैसे मैंने एंड कंपनी का बताया, देखो एंड कंपनी को आर्टिफिशियल क्रॉसिंग भी बोलते हैं, रखना। आर्टिफिशियल क्रॉसिंग का मतलब क्या हो गया एंड कंपनी का, क्योंकि वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है और कंपनी के अकाउंट में जमा होगा, किसी मैनेजर डायरेक्टर के अकाउंट में जमा नहीं होगा, तो वो जनरल क्रॉसिंग का पार्ट हो गया, क्योंकि यहाँ पे अकाउंट पे ही लिख दिया, लाइन खींच दी, एंड कंपनी लिख दिया, नॉट नेगोशिएबल लिख दिया, ठीक है। लेकिन साथ में वो जनरल क्रॉसिंग के साथ साथ स्पेशल क्रॉसिंग भी कर सकता है। तो इसका मतलब अगर एक चेक अनक्रॉस्ड है और जिसको मिला है तो उस पर जनरल क्रॉसिंग भी कर सकता है और स्पेशल क्रॉसिंग भी कर सकता है, ये जरूर याद रख लेना। देखिए डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कंफ्यूजन हो जाता है, हमें ध्यान नहीं रहता कि जनरली क्या पार्ट है। ओके, तो देखिए if cheque has not been cross the holder thereof may cross it either generally और स्पेशली। अगर वो जनरली है तो उसको स्पेशली कर सकता है। इसका मतलब अगर उस पर सिर्फ लाइन है तो उस पर बैंक का नाम भी लिख सकता है, अगर उस पर अकाउंट पे ही है तो बैंक का नाम लिख सकता है, अगर उस पर सिर्फ नॉट नेगोशिएबल है बैंक का नाम लिख सकता है, अगर उस पर एंड कंपनी है तो बैंक का नाम भी लिख सकता है। तो जनरल को स्पेशल में कन्वर्ट कर सकते हैं। और ये बोल रहा है कि अगर ये क्रॉस किया गया है जनरली स्पेशली, लेकिन उस पर वर्ड नॉट नेगोशिएबल नहीं लिखा, तो नॉट नेगोशिएबल भी लिखा जा सकता है, ये जरूर याद रखना, नॉट नेगोशिएबल भी लिखा जा सकता है। अब फोर्थ में क्या बोल दिया, कि देखिए अगर ये बोल रहा है कि चेक को स्पेशली क्रॉस कर दिया गया, चेक को स्पेशली क्रॉस कर दिया गया, जैसे बोल रहा है कि एसबीआई ये कर दिया गया, तो बैंकर के पास परमिशन होती है क्योंकि बैंकर को तो पैसा लेना होता है, तो उस केस में क्या कर सकता है बैंकर, किसी और दूसरे बैंक का नाम भी लिख सकता है उसकी परमिशन से। If the cheque is crossed specially the banker to whom it is crossed may again cross it specially to another banker his agent for collection. तो आपको पता है कि अगर देखो एसबीआई के नाम से चेक लिखा गया, ये क्रॉसिंग हो रखी है, तो आपको पता है कि अगर जो ये पार्ट है, जो भी चेक है वो कहाँ जाएगा, एसबीआई में से जाएगा। कहाँ से जाएगा, एसबीआई में से जाएगा, यानी एसबीआई में जाएगा। और आपको पता है कि जिस पर्सन के पास चेक था उसका अकाउंट कहाँ था, उस एसबीआई अकाउंट में ही था, तो वो एसबीआई अकाउंट में गया और वहाँ पर जनरली उसने चेक दिया। अब जिस पर्सन ने चेक दिया था वो तो हम बोल सकते हैं कि जैसे उसका आईसीआईसीआई बैंक का चेक था, क्रॉसिंग जो हो रखी है वो एसबीआई की हो रखी है, क्योंकि जिस पर्सन को चेक मिला है, मान के चलिए सेलर को अगर चेक मिला है तो उसको चेक मिला है कौन सा, आईसीआईसीआई बैंक का चेक मिला है, लेकिन उसका जो सेलर का अकाउंट है वो एसबीआई अकाउंट में है, तो उसने क्रॉसिंग क्या कर दी, एसबीआई अकाउंट से एसबीआई अकाउंट में जमा हो जाएगा, ठीक है। तो ये बोल रहा है जब एक बैंकर दूसरे बैंकर से क्रॉस करेगा तो उस केस में वो नाम लिख सकता है, अगर उसमें क्रॉसिंग नहीं होती है या स्पेशली क्रॉसिंग होती है तो वो खुद का नाम लिख सकता है, खुद के बैंक का नाम लिख सकता है। बैंकर, बैंकर की बात कर रहा है, यानी बैंक खुद ही क्या कर सकते हैं, स्पेशली क्रॉसिंग कर सकते हैं। तो स्पेशल क्रॉसिंग को दूसरे टाइम क्रॉसिंग की जा सकती है, सेकंड टाइम, लेकिन किसके लिए, कलेक्शन के पर्पज के लिए ही की जा सकती है, क्योंकि एक्ट ने ऑथराइज कर रखा है। तो मतलब अनऑफिशियली नहीं की जा सकती, ऑथराइज तरीके से की जाती है। तो बोल रहा है कि अगर चेक पहले से स्पेशली क्रॉस्ड है तो banker to whom it is crossed may again cross it specially to another banker या उसके एजेंट को for collection. This is the only case where the act allow a second special crossing by a banker and for the purpose of collection. तो यहाँ पे बैंकर क्या कर रहा है, एक बैंकर दूसरे बैंकर से चेक जब ले रहा है तो खुद भी स्पेशल क्रॉसिंग कर रहा है जिससे बैंक में वो कलेक्शन हो जाए, ठीक है, और सामने वाले के बैंक से क्या हो जाए, पैसा कट जाए, ये बात कर रहा है। तो it may be noted that crossing of cheque is an instance of an alteration which is authorised by the act. तो देखिए यहाँ पे ये तो बोल रहा है कि एक तरीके से चेंजेस किए जा रहे हैं, अल्ट्रेशन किए जा रहे हैं, लेकिन जो किसके थ्रू, एक्ट के थ्रू ऑथोराइज है, ना कि अनऑथोराइज। तो ऑथोराइज होने चाहिए, ये सारा पार्ट ऑथोराइज ही है तभी हम कर रहे हैं, वरना हम करेंगे भी नहीं, सीधी सी बात है। अब देखिए पार्टीज टू द इंस्ट्रूमेंट, तो ये तो हमने क्या है डिफरेंस में भी हम कवर करेंगे, और वैसे भी मैंने आपको बता दिया कि जब हम प्रॉमिसरी नोट की बात करते हैं तो उसमें दो पार्टी होती है, इसमें एक मेकर हो गया और एक क्या हो गया, पेई हो गया। आपको पता है मेकर कौन होता है, बायर, और पेई कौन होता है, सेलर। ऐसे एग्जाम्पल के फॉर्म में बोल सकते हैं। मेकर कौन होता है, जिसने लोन लिया है तो वो लोन का अमाउंट पे करेगा, प्रॉमिस दे रहा है। वैसे बिल्स ऑफ एक्सचेंज में आपको पता है कि तीन पार्टीज होती है, जिसमें आपको पता है ड्रॉवर हो गया और कौन हो गया, ड्रॉई हो गया, ओके, और पेई हो गया।
इस तरीके से पे ड्रॉअर सेम पर्सन हो सकते हैं, लेकिन कभी कभी अलग हो जाते हैं, क्योंकि ड्रॉअर क्या करता है, उसको एंडोर्स कर देता है बैंक को, किसी थर्ड पार्टी को, क्योंकि ड्रॉअर ने किसी और पार्टी से भी माल खरीदा होता है तो उसको भी पेमेंट करना होता है। उस वक्त पे उस वक्त अमाउंट नहीं होता तो क्या करता है, उसकी जगह बिल दे देता है। तो पे ही कोई और भी पर्सन हो सकता है, क्योंकि आपको बताया कि एंडोर्स अनगिनत टाइम हो सकते हैं, कब तक, जब तक कि बिल मैच्योर नहीं हो जाता, ऐसे भी हमने सुना है। तो इस केस में यहाँ पे ये बोल रहा है the maker of bill of exchange और cheque is called the drawer and the person thereby directed to pay is called the drawee. तो यहाँ पे आपको पता है कि इस केस में क्या बोल रहा है कि जो बिल ऑफ एक्सचेंज का मेकर है या चेक का जो मेकर है उसको ड्रॉवर कहा जाता है, और जिसको डायरेक्शन दिया है यानी जिसको ऑर्डर दिया है उसको ड्रॉई कहा जाता है। जो एक्सेप्ट करता है, आपको पता है जो एक्सेप्ट करता है। और हाँ, एक तरीके से ये भी याद रखना कि जब एक पर्सन ने चेक लिखा, याद रखना, तो बैंकर को एक्सेप्ट करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि वो एक तरीके से एक्सेप्ट किया हुआ माना जाता है, एक्सेप्ट किया हुआ माना जाता है। तभी देखिए क्या बोल रहा है कि पर्सन जिसको डायरेक्शन दिया जा रहा है कि भाई पे कर, तो उस केस में आपको बताया कि आप चेक लिख रहे हो और आपका अकाउंट एसबीआई बैंक में है, तो आप एसबीआई बैंक को क्या कर रहे हो, डायरेक्शन दे रहे हो कि भाई ये मैंने चेक लिखा है, मैं सामने वाली पार्टी को दे रहा हूँ, तो उसके अकाउंट में क्लियर हो जाना चाहिए। उसका अकाउंट आईसीआईसीआई बैंक में है, तो अब आप जानो क्लियरिंग साइकिल के थ्रू मेरे अकाउंट में तो पैसे हैं, आपको क्लियर करना है, क्या करना है, क्लियर करना है। इसका मतलब तो यही हुआ ना। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि in Shivnath versus Bishambar it was held that definition of drawer is not exhaustive. देखिए एग्जॉस्टिव का मतलब संपूर्ण होना, तो इसका मतलब पूरी होना। तो ये बोल रहा है कि जो ड्रॉअर की डेफिनेशन है वो पूरी नहीं है, इसमें और भी चीज़ इंक्लूड की जा सकती है। तो उसमें क्या बोल दिया, जो प्रॉमिसरी नोट का मेकर है उसको भी ड्रॉअर कहा जाता है। इसका मतलब जो प्रॉमिस कर रहा है, यहाँ पे तो जनरली आप देखोगे बिल्स ऑफ एक्सचेंज और चेक में क्या है, डायरेक्शन, एक कमांड दी जा रही है, आपको पता है कि भाई पे कर दो क्योंकि हमारा पैसा है। ड्रॉअर क्या बोल रहा है कि मैं आपको ऑर्डर देता हूँ कि इस डेट पर, इस पर्टिकुलर दो महीने की डेट पर जिसमें तीन दिन के ग्रेस के जुड़ जाएंगे, आपको क्या करना है, पे करना है, या मेरे बिहाफ पर जो मैं ऑर्डर दे रहा हूँ उस पर्सन को आपको पे करना है, या अगर वो बियरर है तो जो भी उसको बियर करके बैठा है एंडोर्समेंट के केस में, जिसके पास भी है, बैंक के पास है, थर्ड पार्टी के पास में, यानी क्रिएटर के पास में मान के चलिए, तो वो क्या करेगा, उस बिल का ड्यू अमाउंट ले लेगा। अब देखिए यहाँ पे आ गया drawee in case of need. तो देखिए जब भी आप ये पढ़ते हैं तो कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है। जैसे अगर मैंने बोला कि ए ने बिल लिखा तो ए ने एक ऑर्डर दिया मान के चलिए बी को, तो यहाँ पे जो ड्रॉई हो गया वो कौन हो गया, बी हो गया। तो ऐसे सोच के चलिए। अब देखिए drawee in case of need का मतलब क्या हो गया कि जहां पर किसी और पर्सन का नाम भी लिखा जा सकता है कि अगर बी नहीं रहा तो उसकी जगह सी पर्सन है, वो क्या करेगा, ए को बिल का पेमेंट कर देगा। ठीक, तो यहाँ पर ये यही बोलना चाहता है कि drawee in case of need का मतलब क्या हुआ कि जब भी हम क्या करते हैं, ए ने बी को बिल लिखा, मान के चलिए ए ने क्या कर दिया, अगर एंडोर्स भी कर दिया बीच में, क्योंकि ए को पैसों की जरूरत हो गई, उसने बैंक को एंडोर्स कर दिया, तो बैंक किसके पास जाएगा, बी के पास जाएगा। अब बी की ही डेथ हो गई, तो इस केस में आपको पता है कि बैंक को पैसा क्या पता ना मिले, तो बैंक किसको पकड़ेगा, ए को पकड़ेगा वापस से। तो उसकी जगह आपको पता है कि ड्रॉई कोई और भी हो सकता है, तो पहले से ही लिखा हो सकता है कि अगर बी की डेथ हो गई, इंसॉल्वेंट हो गया, तो उसका ऑफिशियल रिसीवर हो गया। जैसे इंसॉल्वेंट हो गया तो उसका ऑफिशियल रिसीवर कौन है, उसका नाम लिखा हुआ है, या ऑफिशियल लीगल रिप्रेजेंटेटिव कौन है। बी की डेथ हो गई तो उसके भी पे उसका जो बेटा है सी, वो आ गया, इस तरीके से। तो when the bill और in any endorsement thereon the name of any person is given in addition to the drawee to be resorted to in case of need, such person is called drawee in case of a need. तो यहाँ पे बोल रहा है कि जब एक बिल है या किसी एंडोर्समेंट के केस में बिल का एंडोर्समेंट कर दिया तो किसी पर्सन का नाम लिखा हुआ है, किसके अलावा, ड्रॉई के अलावा, addition to the drawee, drawee के अलावा किसी और पर्सन का भी नाम लिखा हुआ है, तो उस केस में उससे पैसे मांग सकते हैं अगर ड्रॉई नहीं दे पा रहा, या आपको पता है कि ड्रॉई की डेथ हो गई तो उस केस में कोई उसका जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है उससे बिल का अमाउंट ले लिया जाएगा। नॉर्मल सा पार्ट। एक्सेप्टर आप जानते ही हो कौन होता है कि जो ड्रॉई है, जैसे हमने बोला बी, उसने बिल को साइन कर लिया तो उसने अपनी एसेंट दे दी, ठीक। या ये बोल रहा है there are more part thereof than one, तो ये बोल रहा है कि अगर एक से ज़्यादा पार्ट है upon one such part and deliver the same, तो इसका मतलब क्या है कि बहुत एक से ज़्यादा पार्ट है बिल के, उसमें से अगर एक पार्ट भी डिलीवर हो गया और सामने वाले जो पर्सन है जो ड्रॉई बोल रहे हैं उसने अगर साइन कर लिए तो वो क्या हो जाएगा, एक्सेप्टर हो जाएगा, ठीक। या ये बोल रहा है कि जो एक्सेप्टर है उसने नोटिस दे दिया कि हाँ मैंने साइन कर लिया है, या उस पर्सन के बिहाफ पे आपको पता है कि एजेंट भी होते हैं सामने वाले के, जो बायर होता है वो बायर बड़ा भी होता है, आपको ये भी पता होना चाहिए, जो सेलर है वो भी बड़ा होता है। तो सेलर जनरली क्या करता है, बायर पे बिल लिखता है, तो बायर का जो एजेंट हो सकता है वो भी हो सकता है, वो इसके बिहाफ पे, बायर के बिहाफ पे साइन कर रहा है क्योंकि बायर ने उसको अथॉरिटी दे रखी है। तो यहाँ पे बोल रहा है after the drawee of a bill has signed his assent upon the bill, drawee क्या करेगा, साइन करेगा, अपनी एसेंट देगा, सहमति देगा, और if there are more part thereof than one one, तो ये बोल रहा है कि एक से ज़्यादा अगर पार्ट है तो उस केस में upon one such part and deliver the same और given notice of such signing to the holder और to some person on his behalf, he is called the acceptor. तो ये बोल रहा है कि जो होल्डर है उसको हमने नोटिस दे दिया कि हमने साइन कर दिया है, या उसके बिहाफ पर सेलर का कोई एजेंट है उसको नोटिस दे दिया है कि हमने साइन कर दिया है, तो उस केस में वो क्या कहलाएगा, एक्सेप्टर कहलाएगा। अब देखिए इसके बाद बोल रहा है एक्सेप्टर फॉर ओनर, इज्जत के बदले एक्सेप्टर। इसका मतलब क्या है कि ये ड्रॉवर को प्रोटेस्ट कर रहा है कि क्या पता जो ड्रॉई है सामने वाला एक्सेप्ट ना करे, ठीक। तो कभी कभी ड्रॉवर को क्या लगता है, डर भी लग सकता है। एक मिनट, ये बीच में स्क्रीन गई, चलिए जब तक मैं करता हूँ फिर बीच में वापस क्या करता हूँ, कमेंट को अनेबल कर दूंगा, थोड़े कमेंट हट गए। देखिए इसमें सिंपल सा मतलब है कि एक्सेप्टर फॉर ऑनर का मतलब क्या है कि अगर कोई पर्सन क्या करता है, बिल लिख रहा है, जैसे ए क्या कर रहा है, बिल लिख रहा है बी पे, क्या पता ड्रॉई मना कर दे, कि मैं पे नहीं करूंगा, तो उस केस में देखो नॉन एक्सेप्टेंस को प्रोटेस्ट करने के लिए, उसको नोट करने के लिए, जैसे हम बोलते हैं नोटेड एंड प्रोटेस्ट, उसको प्रोटेस्ट करने के लिए एक कोई पर्सन बाहर का आ जाएगा, मान के चलिए सी, और वो क्या बोलता है कि अगर आपको बी पेमेंट नहीं कर पाएगा तो मैं पे कर दूंगा, क्योंकि मैं आपकी इज्जत के लिए एक्सेप्टर बन रहा हूँ। सी क्या बोल रहा है, मैं आपकी इज्जत के लिए एक्सेप्टर बन रहा हूँ। बाद में देखिए जो भी डैमेज ये होंगे, क्योंकि आपको पता है कि कोई पर्सन बाहर का पे कर रहा है ए को, तो वो उसकी इज्जत के लिए पे कर रहा है, ये मान के चल, मान के चलिए, तो सी बाद में पैसे तो मांगेगा, बाद में ए को क्या करना पड़ेगा, जो भी डैमेज ये पार्ट है वो देना पड़ेगा, क्योंकि ए बाद में बी से कभी ना कभी तो रिकवर कर ही लेगा। तो आपको पता है कि अगर जैसी मैच्योरिटी डेट आई और बी पे नहीं कर पाता तो उस केस में सी पे कर रहा है, ठीक है, सी पे कर रहा है, ए तो बाद में क्या करेगा, बी पे केस ए करके ले लेगा, लेकिन उस केस में जो सी ने पे किए हैं, सी बाद में क्या करेगा, ए से जो भी डैमेज है या जो भी अमाउंट दिया वो बाद में मांग सकता है। लेकिन जैसे मैच्योरिटी डेट हुई तो ए की गुडविल खराब नहीं हो, ए की इज्जत खराब नहीं हो, ड्रॉअर की इज्जत खराब नहीं हो, ड्रॉअर की इज्जत रखने के लिए उस पर्सन ने क्या कर दिया, अपने बिहाफ पे पे कर दिया, तो उसे बोलता है acceptor for honour. When a bills of exchange has been noted और protested for non acceptance और for better security and any person accept it supra protest for honour of the drawer, okay, और any one of the endorser, such person is called an acceptor for honour. उस पर्सन को क्या कहा जाएगा, एक्सेप्टर फॉर ओनर। तो वो क्या कर रहा है, ड्रॉवर की इज्जत के लिए क्या कर रहा है, उसके प्रोटेस्ट के लिए क्या कर रहा है, उस बिल्स ऑफ एक्सचेंज को एक्सेप्ट कर रहा है कि अगर जो मेन ड्रॉई है अगर वो एक्सेप्ट नहीं करता तो मैं एक्सेप्ट कर लूंगा, तो मैं हो गया एक्सेप्टर फॉर ओनर। ओके, तो मेरे हिसाब से इतना तो पार्ट आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए पढ़ते हैं पेई का पार्ट। पेई क्या है, the person named in the instrument to whom और to whose order the money is by the instrument directed to be paid is called the payee. तो आपको पता है कि जब मैंने बोला कि एक पर्सन जो सेलर है ए, वो बी को क्या कर रहा है, माल बेच रहा है। एक मिनट आ गई स्क्रीन, अब देख लेते हैं। ये चैट डिस्कनेक्ट हो गई है, कोई बात नहीं, अभी आ जाएंगे। चलिए जब तक मैं पढ़ा लेता हूँ। The person named in the instrument to whom और to whose order the money is by instrument directed to be paid. तो आपको मैंने बताया ए ने बी पर क्या लिखा, बिल लिखा। तो बी क्या करेगा, मैच्योरिटी डेट तक एक तरीके से, अ, मैच्योरिटी डेट पर क्या करेगा, ए को पे कर देगा, क्योंकि ए ने मैच्योरिटी डेट तक बिल को होल्ड करके रखा हुआ है। तो इस केस में आपको पता है कि जो ड्रॉवर है वही पे ही हो सकता है। अब देखिए बहुत सारे केस हो सकते हैं जिसमें पे ही क्या हो सकता है, अलग हो सकता है, ये भी आपको पता है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के फॉर्म में बताऊं, जैसे ए ने बी को माल बेचा तो ए है सेलर, बी है बायर। बाद में ए ने क्या लिख दिया, बिल लिख दिया, बिल ड्रॉन किया, बी ने बिल क्या कर दिया, एक्सेप्ट कर लिया, एक्सेप्ट करके ए को दे दिया, तो ए के लिए बन गया बी आर और बी के लिए बन गया बी बी। आपको पता ही है जनरली आपने अकाउंटिंग में कवर किया है। लेकिन अब ए को अगर बीच में पैसों की जरूरत हो गई तो उसने क्या कर दिया, एंडोर्स कर दिया। तो एंडोर्स किसको कर दिया, बैंक को कर दिया, यानी बैंक को दे दिया और बैंक से एक तरीके से लोन ले लिया। बैंक से क्या ले लिया, लोन ले लिया। अब बैंक क्या कर रहा है, मान के चलिए एक लाख का बिल है, उसकी जगह नाइन्टी फाइव थाउजेंड ही दे रहा है। कितने दे रहा है, नाइन्टी फाइव थाउजेंड दे रहा है। तो पाँच हज़ार बैंक ने डिस्काउंटिंग चार्जेस ले लिए, ये पार्ट हो गया। अब बैंक क्या करेगा, उसको पर्टिकुलर मैच्योरिटी डेट तक होल्ड करके रखेगा और बैंक क्या करेगा, बी से लेने जाएगा। तो उस केस में बैंक पे ही हो गया। तो वैसे तो ड्रॉवर पे ही था, लेकिन जैसे ही ड्रॉवर ने क्या कर दिया, बैंक को एंडोर्स कर दिया, तो बैंक पे ही बन गया। तो कोई भी पर्सन हो सकता है। तो यहाँ पे यही पार्ट आपको बोल रखा था, पढ़ के देख लेते चाहे। तो पर्सन जिसका इंस्ट्रूमेंट में नेम है उसको या उसके ऑर्डर पर जिसको भी डायरेक्शन दिया गया है उसको जनरली क्या किया जाता है, पे किया जा सकता है। ओके, एक मिनट बस कनेक्ट हो जाऊं, थोड़ा कनेक्शन का प्रॉब्लम है, बीच बीच में हो जाती है। अब परफेक्ट है। अब देखिए होल्डर की बात कर रहा है, यहाँ पे इसको ढंग से देखना ताकि आपको पूरा पार्ट समझ में आएगा। देखिए टाइम तो लगता है हर पर्टिकुलर चीज़ में, क्योंकि आपको पूरे कॉन्सेप्ट समझने पड़ते हैं, उसके बिना आपको क्या है समझ में नहीं आएगा। तो मेरे हिसाब से पूरा पार्ट आपको कवर तो करना ही पड़ेगा, और जैसे जैसे मैं बताते जा रहा हूँ पॉइंट पॉइंट या एग्जाम्पल के साथ बताता जा रहा हूँ, तो वो भी आपको थोड़े ध्यान रहने चाहिए, ठीक है। क्योंकि जरूरी नहीं कि हर चीज़ में एग्जाम्पल कवर हो। देखो अब क्या है कि कुछ मैं वर्बली बता रहा हूँ तो जरूरी नहीं कि मैंने उसको यहाँ पर कवर कर, कर रखे हैं पीडीएफ में। तो पीडीएफ में कवर करने की वजह से ज़्यादा नीड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे नॉर्मल नॉर्मल केस है जो कि आपने स्कूलिंग लाइफ में ही कवर कर रखे हैं। पर देखिए कुछ एक्स्ट्रा चीज़ आती है, जैसे होल्डर इन ड्यू कोर्स आ गया, तो वो तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, उसका मैंने एग्जाम्पल कवर कर रखा है। यहाँ पे बोल रहा था holder of a promissory note, bills of exchange या चेक, तीनों हमने कवर कर लिए। Means any person, good morning Rishikesh, Any person entitled in his own name to the possession thereof and to receive or recover the amount due thereon from the parties thereto. तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हो गया, कोई ऐसा पर्सन जिसने खुद के नाम पर entitled in his own name to the possession thereof, जिसके नाम पर वो पोजेशन है। तो यहाँ पे देखिए किसकी बात कर रहा है, एक तो पोजेशन की बात कर रहा है, फिर टाइटल की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, टाइटल की बात कर रहा है। अब देखिए यहाँ पे कंसीडरेशन का पार्ट नहीं लिया गया, यहाँ पे कंसीडरेशन का पार्ट नहीं लिया गया, तो इसका मतलब क्या है, अगर कंसीडरेशन नहीं भी होगा, कंसीडरेशन नहीं भी होगा तब भी होल्डर का केस आ सकता है। ठीक है, तो कंसीडरेशन नहीं है, होल्डर का केस है। तो जब पोजेशन और टाइटल का पार्ट है तो होल्डर है, लेकिन जैसे ही कंसीडरेशन का पार्ट आ गया तो हम क्या बोलेंगे, वो होल्डर फॉर वैल्यू हो गया। क्या हो गया, होल्डर फॉर वैल्यू। अब उसमें अगर गुड फेथ आ गया, क्या आ गया, गुड फेथ, तो वो holder for value in good faith हो गया। याद रख लेना ऐसे, इस तरीके से सीक्वेंस से याद रखोगे तो देखो पोजेशन टाइटल है होल्डर। देखिए पोजेशन तो किसी के पास भी हो सकता है, मान के चलिए कि जैसे अब मैं एग्जांपल दूं, ऋषिकेश का ही देता हूं। ऋषिकेश ने प्रॉमिस किया किसको, Chirag sir को, कि तीन महीने बाद क्या करेगा, वो पेमेंट कर देगा, उसमें तीन दिन ग्रेस के। तो जनरली देखिए आपको पता है कि Chirag ने, ऋषिकेश ने प्रॉमिस किया, Chirag ने वो बिल अपने पास रख लिया मैच्योरिटी तक, आपको पता है। तो अब बीच में Chirag ने रखा हुआ है, तो Chirag ने क्या कर दिया, अपने फादर को दे दिया, अपने भाई को दे दिया। तो एक तरीके से आपको पता है कि पोजेशन होल्ड करने के लिए दिया है, बाद में पैसा तो Chirag को ही मिलेगा, ये तो बस होल्ड करने के लिए दिया है। नाम तो उस पर किसका है, Chirag का है। बिल पे नाम किसका है, प्रॉमिसरी नोट पे Chirag का नाम है। तो टाइटलमेंट तो किसकी, Chirag की है। तो देखिए पोजेशन और टाइटल जब दोनों हो तो तब आप होल्डर हो। अब देखिए फादर को दे दिया तो उस केस में आपको पता है होल्डर नहीं है, लेकिन Chirag के पास क्या है, पोजेशन भी Chirag के पास है और टाइटल भी किसके पास है, Chirag के पास है। तो उस केस में आप क्या हो गए, होल्डर हो गए। अब देखिए जरूरी नहीं उसमें कंसिडरेशन का पार्ट हो, क्योंकि जैसे देखिए क्या बोल दिया, ए ने बी को गिफ्ट में क्या करा, एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज दे दिया, या मैं बोल रहा हूँ कि प्रॉमिसरी नोट दे दिया, ऐसे बोल सकते हैं कि मैं आपको एक तरीके से प्रॉमिस करता हूँ कि इतना अमाउंट पे कर दूंगा, और वो गिफ्ट के फॉर्म में दे दिया, तो उसमें कोई कंसीडरेशन का पार्ट नहीं था। अगर कंसीडरेशन का पार्ट आता है तो उसे बोलते हैं होल्डर फॉर वैल्यू, ठीक है। फिर गुड फेथ का पार्ट आता है तो उसका मतलब क्या हो गया, holder for value in good faith. और जब मैच्योरिटी से पहले, अगर मैच्योरिटी से पहले होल्ड करके बैठे और जिसमें कंसीडरेशन का पार्ट भी है तो उसे बोलते हैं होल्डर इन ड्यू कोर्स। इसका मतलब उसमें पोजेशन भी आता है, टाइटल भी आता है, कंसीडरेशन का पार्ट भी आता है, गुड फेथ का पार्ट भी आता है, और मैच्योरिटी से पहले होल्ड करके बैठे तो होल्डर इन ड्यू कोर्स का पार्ट भी आता है। इसको आप समझोगे, पहले हम क्या करते हैं, ये थियोरेटिकल पार्ट कवर कर लेते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया। देखिए बोला where the note, bill और cheque is lost और destroyed, its holder is the person so entitled at the time of such loss और डिस्ट्रक्शन। तो इसका मतलब क्या है कि जब नोट, बिल या चेक क्या हो गया, लॉस्ट हो गया, गुम हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया, नष्ट हो गया, तो लॉस्ट या डिस्ट्रॉय के समय जिसको एंटाइटलमेंट था वो जनरली उसका होल्डर कहलाएगा, वो जनरली उसका होल्डर। नॉर्मल सी बात है, ये तो सबको ही पता है कि अगर आपका चेक था आपके नाम के था, आपके नाम पे था, तो जनरली आप ही उस चेक को होल्ड करके बैठे थे। अब वो चेक क्या हो गया, गुम हो गया, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे कि ओनरशिप किसकी थी, एंटाइटलमेंट किसका था, आपका था, आप ही होल्डर थे, ठीक है। अब देखिए होल्डर इन ड्यू कोर्स एक तरीके से क्या करता है, आपको राइट देता है बहुत अच्छा। होल्डर इन ड्यू कोर्स आपको राइट कैसे देगा वो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि आपने क्या करा है, जो बिल लिया है वो गुड फेथ में लिया, आपको ये नहीं पता था कि टाइटल डिफेक्टिव है, फिर भी आप क्या कर सकते हो, सामने वाले से पैसा रिकवर कर सकते हो, उस बिल का पैसा जो भी है वो रिकवर कर सकते हो। यही होल्डर इन ड्यू कोर्स का पावर है, जिसको हम ये भी बोल सकते हैं कि मिडास टच, ऐसे बोलते हो ना, मिडास टच का मतलब क्या हो गया कि वो पारस पत्थर बोलते हैं कि जिसको भी छुए वो सोना बन जाता है। तो अगर उसमें पिछले एंडोर्समेंट से, पिछले एंडोर्समेंट का मतलब क्या हुआ, देखो यहाँ पर अगर ए क्या कर रहा है, आ, मैं बोल सकता हूँ प्रोमिसरी नोट लिख रहा है, एक बी को बोल रहा है कि मैं आपको वचन देता हूँ कि पे कर दूंगा। अब देखो बी ने अगर उसको सी को एंडोर्स कर दिया, सी ने उसको डी को एंडोर्स कर दिया, ऐसे पार्ट बोल दिया। अब आपको पता है कि डी ने जैसे एंडोर्स कर दिया उसके बाद ये चोरी हो गया, क्या हो गया, यानी डी के पास था मान के चलिए, और वो क्या हो गया, थेफ्ट हो गया, चोरी हो गया। और वो किसको मिल गया, ई को मिल गया, क्योंकि ई ने चोरी किया था। अब ई ने वो किसी पर्सन के नाम पर, जैसे एफ पर्सन को दे दिया, तो उस केस में हम क्या बोल सकते हैं कि जो एफ पर्सन है उसने गुड फेथ में ये लिया है, उसको ये नहीं पता था कि ये चोरी का है। अब ई बाद में क्या कर सकता है, उस प्रॉमिसरी नोट का जिसने भी प्रॉमिस दिया था, आपको पता है ए ने दिया है, तो मैच्योरिटी डेट पर ए से पैसा ले सकता है। तो यही इसका पावर है कि जिसको भी ये छूते हैं वो सोना बन जाता है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो लास्ट पर्सन है जिसने एक तरीके से मैच्योरिटी पर उसको रखा हुआ है, उसके पास पावर आ जाती है कि पर्टिकुलर उस पैसे को रिकवर कर सकता है। तो होल्डर इन ड्यू कोर्स में यही बता रखा है कि holder in due course means, एक बार ये हटा देता हूँ थोड़ा सा ताकि आपको समझ में आ जाए क्या लिखा हुआ है। अब ठीक है, अब देखिए क्या बोल रहा है, holder in due course means any person who for consideration. अब देखिए यहाँ पे क्या बोल दिया, any person who for consideration. तो मैंने ऊपर क्या बताया था कि कंसिडरेशन का पार्ट इसमें नहीं होता जनरली होल्डर में, लेकिन होल्डर इन ड्यू कोर्स में क्या हो गया, कंसिडरेशन का पार्ट आ गया। तो holder in due course means any person who for consideration become the possessor of a promissory note, bills of exchange और चेक if payable to bearer. ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, जब होल्डर की बात करते हैं तो उसमें कंसिडरेशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, नॉट नेसेसरी, जरूरी नहीं है, लेकिन होल्डर इन ड्यू कोर्स में कंसिडरेशन का पार्ट होना जरूरी है। Who for consideration become the possessor of a promissory note, bills of exchange और चेक। देखिए आप याद रखना कि अभी जैसे मैंने बोला कि ए ने बी को क्या करा, बिल दिया और प्रॉमिस किया कि मैं पे कर देता हूँ, ठीक है। अब देखिए बी के पास बिल था, रास्ते में वो चोरी हो गया, ये मैंने बताया, और वो चोरी सी ने कर लिया। अब सी ने क्या करा, वो डी को दे दिया, डी ने ई को दिया, तो डी ने ई को क्यों दिया, क्योंकि डी ने क्या कर रखा था, ई से माल खरीदा था। तो यहाँ पे कंसिडरेशन का पार्ट है कि डी ने ई से क्या कर रखा है, गुड्स खरीदा है, और डी क्या करेगा, ई को पे करेगा। इसलिए डी क्या कर रहा है, जो उसके पास बिल था वो जनरली वो ई को दे देता है और बोलता है कि इसको मैच्योरिटी तक होल्ड कर देना और बाद में किससे ले लेना, जिसने भी ये दिया है, जिसने भी प्रॉमिस दिया उससे आप ले लेना। तो उस केस में हम क्या बोल सकते हैं कि चोरी हो गया बीच में, उस केस में डिफेक्ट आ गया, लेकिन यहाँ पर जो ई ने खरीदा है वो गुड फेथ में लिया है। तो अगर सामने वाला पर्सन गुड फेथ में लेता है और उसको ये नहीं पता कि टाइटल में डिफेक्शन है, तो उस केस में क्या कर सकता है, उसके पास राइट है कि वो मैच्योरिटी पर पैसा रिकवर कर सके या बिल का जो भी अमाउंट है वो ले सके। तो ये बोल रहा है कि who for consideration become the possessor of a promissory note, bills of exchange और cheque if payable to bearer. आपको पता है कि बियरर जिस पे नाम नहीं होता, एक तरीके से ऐसे बोल सकते हैं, जैसे चेक में मैंने बताया सेल्फ होता है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में मैंने बोला कि मान के चलिए कि बियरर है, तो इसका मतलब जिन भी पर्सन के पास जाता जा रहा है वो होल्ड कर सकते हैं और मैच्योरिटी से पहले जिस भी पर्सन के नाम पर है वो रिकवर कर सकता है। वैसे प्रॉमिसरी नोट के केस में जैसे अभी मैंने बताया, और द पेई और एंडोर्सी देयर ऑफ, तो यहाँ पे आपको बताया पेई एंडोर्सी क्या हुआ, जैसे बी के पास बिल था, उसको पैसों की जरूरत थी तो उसने किसी और को दे दिया, फिर उसने किसी और को दे दिया। इफ पेबल टू ऑर्डर, ये बोल रहा है कि अगर ऑर्डर पे है तो उस केस में पेई या एंडोर्सी, पेई मतलब क्या हो गया, जो लास्ट में जिसको मिल रहा है, एंडोर्सी, एंडोर्सी मतलब क्या हो गया, एक एंडोर्सर होगा और एक एंडोर्सी होगा। एंडोर्सर ने बिल एंडोर्स किया सामने वाले पर्सन को, जैसे मैंने आपको क्या बताया था कि ए को पैसों की जरूरत है तो उसने बैंक को एंडोर्स कर दिया, उसने किसी क्रेडिटर को एंडोर्स कर दिया, तो उस केस में क्रेडिटर क्या हो गया, एंडोर्सी हो गया, बैंक क्या हो गया, एंडोर्सी हो गया। तो बोल रहा है पेबल टू ऑर्डर, अगर वो ऑर्डर पे पे किया जाता है तो before the amount mention in it become payable, इसका मतलब क्या है, मैच्योरिटी से पहले, मैच्योरिटी से पहले, and without having sufficient cause to believe that any defect existed in the title of person from he derive his title. इसका मतलब क्या है, अगर आप देखोगे without having sufficient cause to believe that any defect existed in the title of the person from who derived his title, इसका मतलब क्या है, आपको पता है कि ई ने जिससे भी लिया तो उसको पता है कि उसने गुड फेथ में लिया है, यहाँ पे कोई डिफेक्ट नहीं है, यहाँ पे कोई डिफेक्ट नहीं है। अगर वो इस पर बिलीव कर रहा है तब होल्डर इन ड्यू कोर्स। देखिए अगर ई को पहले से पता था कि इस पर डिफेक्ट है तो उस केस में वो ए से रिकवर नहीं कर सकता। ए को, ई को अगर पहले से पता था ई को कि इस पर डिफेक्ट है तो वो रिकवर नहीं कर सकता, याद रखना, ठीक है। लेकिन एक केस ऐसा भी आएगा जिसमें आप देखोगे कि फोर्जरी का केस है, तो फोर्जरी के केस में आप होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं कहलाओगे, चाहे आपने गुड फेथ में भी लिया है। अगर वो फोर्जरी का केस है तो उस केस में आपको नहीं मिल पाएगा। ये एक एक्सेप्शन भी दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है holder in due course is defined as a holder who acquires the negotiable instrument in good faith, बता दिया मैंने, for consideration before it become due for payment, इसका मतलब मैच्योरिटी से पहले, and without any idea of a defective title of the party who transfer the instrument to him, therefore a holder in due course. तभी तो वो होल्डर इन ड्यू कोर्स कहलाएगा, क्योंकि उसको डिफेक्टिव टाइटल के बारे में पता ही नहीं था। तो उस केस में इसके पास एक क्या हो गया, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल गई कि क्या, कि डिफेक्टिव टाइटल था, मुझे पता नहीं था, मुझे तो जनरली क्या मिल गया, बिल का अमाउंट मिल गया, अब तो मुझे चाहिए चाहिए, क्यों, क्योंकि मैंने सामने वाले को तो कंसिडरेशन पे माल दे दिया। ई क्या बोलेगा कि मैंने तो डी को सेल कर दिया है तो मेरा भी तो पैसा गया है, मेरा नुकसान हो गया और मैंने तो गुड फेथ में लिया, अगर मुझे पता होता तो जनरली मैं क्यों लेता। तो देखिए याद रखिए, अगर आपको चोरी पता है, अगर आपको डिफेक्टिव टाइटल पता है कि जनरली ये ओनर नहीं है, तो तब आपको नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आपको नहीं पता तो तब आपको अमाउंट मिल जाएगा, यही जनरली बोल रहा है। तो when the instrument is payable to bearer, ये ऊपर की लाइन बोल रहा है ये वाली, थोड़ी समझने के लिए ये वाली जो मैंने बताई, ये वाली लाइन आप पढ़ते हो तो आपको थोड़ा कंफ्यूजन होता है, तो इसी को थोड़ा सा क्या कर दिया, हल्का सा एलोबरेट कर दिया, एक्सप्लेन कर दिया समझाने के लिए कि when the instrument is payable to bearer, HDC holder in due course refers to any person who becomes it possessor for value before the amount become overdue. तो इसका मतलब क्या हो गया कि अगर बियरर है तो आपको पता है कि ए ने बी पर बिल लिखा, बी ने सी को दे दिया, सी ने डी को दे दिया, डी ने ई को दे दिया, ये हो गया ना। तो आपको पता है कि मैच्योरिटी होने से पहले, ओवरड्यू होने से पहले ही ई के पास ये बिल था, तो ई क्या हो गया, होल्डर इन ड्यू कोर्स हो गया। पर यार रखना उसमें कंसिडरेशन का पार्ट होना चाहिए। कहने का मतलब जो ई है वो डी से कुछ ना कुछ पैसे लेते हुए होना चाहिए, या डी कुछ ना कुछ पैसे देते हुए होना चाहिए, जो कि जनरली वो नहीं दे पा रहा था। तो उसी केस में तो बिल लिया है, उसी केस में तो बिल लिया है। On the other hand when the instrument is payable to order, HDC may mean any person who become endorsee or payee of the negotiable instrument before it mature. Further, in both the cases, holder must acquire the instrument without any notice to believe that there is a defect in the title of the person who negotiated it. इसका मतलब क्या है, जिस पर्सन ने नेगोशिएट किया है, जिस पर्सन ने एंडोर्स किया है, ट्रांसफर किया है, उसके डिफेक्ट के बारे में पता नहीं था। अगर सी ने डी को दिया तो आपको पता है कि ये बीच में क्या हो गया था, थेफ्ट हो गया था, चोरी हो गया। सी ने डी को दिया नहीं, डी ने क्या कर दिया, चोरी कर लिया था, और सी को इसके बारे में पता नहीं था, और डी ने किसको दे दिया, ई को दे दिया। अब ई को डी के डिफेक्ट के बारे में नहीं पता, तो उस केस में हम बोलेंगे कि ई ने गुड फेथ में लिया है और वो ए से पैसा रिकवर कर सकता है। तो यहाँ पे यही केस दे रखा है। अब देखिए सबसे पहला जो दे रखा है वो क्या दे रखा है, होल्डर का, कि होल्डर कब होगा। तो आपको पता है कि मैंने बोला चाहे कंसिडरेशन का पार्ट नहीं हो तब भी वो होल्डर हो सकता है। यहाँ पे ये एग्जाम्पल में दे रखा है, A draws a cheque for rupees five thousand, A ने चेक लिखा और बी को दे दिया किसमें, गिफ्ट के फॉर्म में, ये बोल दिया। B is holder but not a holder in due course as he does not get the cheque for value and consideration. तो यहाँ पे बोल रहा है कि बी होल्डर है लेकिन होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं होगा क्योंकि उसने वैल्यू एंड कंसिडरेशन में नहीं लिया। तो आपको पता है कि जब पोजेशन प्लस टाइटल का पार्ट आता है तो होल्डर, लेकिन उसके साथ वैल्यू का पार्ट होना चाहिए, कंसिडरेशन का पार्ट होना चाहिए, गुड फेथ होना चाहिए, ठीक है, और मैच्योरिटी से पहले होना चाहिए, तो तब जाके होल्डर इन ड्यू कोर्स आएगा। तभी मैंने इतना टाइम लिया, ठीक है, पंद्रह बीस मिनट ले रहा हूँ क्योंकि ये पार्ट आपको समझ में आना चाहिए। तो his title is good and bonafide, as a holder he is entitled to receive rupees five thousand from the bank on whom the cheque is drawn. तो होल्डर के फॉर्म में क्या बोल रहा है कि वो क्या करेगा बैंक से, क्योंकि आपको पता है कि ए ने चेक दिया बी को, अब बी क्या करेगा उस चेक को अपने बैंक में लगाएगा, फिर क्लियरिंग होगी। अगर क्लियरिंग नहीं होती तो बाउंस हो जाता है, आपको पता है, लेकिन क्लियरिंग हो जाएगी क्योंकि ए के बैंक में पैसा है मान के चलिए, और बी ए ने जो बी को चेक दिया है तो बी उसको अपने बैंक में लगा रहा है, उसके बाद वो कवर हो जाएगा। इस केस में क्या बोल रहा है, he is entitled to receive five thousand from the bank on whom the cheque is drawn, जिस पर चेक लिखा गया है। तो ए ने किस पर चेक लिखा, एस बी आई पे, तो एस बी आई के बैंक में से पैसे कट जाएंगे और बी का जो भी बैंक है उसमें उसका पैसा जमा हो जाएगा, ठीक। तो चाहे गिफ्ट में ही मिला हो तो उस केस में आपको पता है कि यहाँ होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं है, लेकिन होल्डर का पार्ट तो है। फिर दूसरा एग्जाम्पल क्या दे रखा है, देखिए फ्रॉड के केस में, या मैंने आपको बताया था एक चोरी वोरी का केस हो गया, तो यहाँ पे देखिए वही पार्ट बोल रखा है कि होल्डर इन ड्यू कोर्स तो आएगा ही आएगा। कह रहा है A obtain B's acceptance to a bill by fraud, A ने ऑब्टेन की बी की एक्सेप्टेंस, बी's एक्सेप्टेंस to a bill by fraud. ठीक, अब ये मान के चलिए कि हम ऐसे बोल सकते हैं कि अगर ए माल बेचता और बी एक्सेप्ट करता, लेकिन बी ने तो एक्सेप्ट ही नहीं करा, लेकिन ए ने क्या कर दिया, फ्रॉड के थ्रू, ए ने फ्रॉड के थ्रू बी की एक्सेप्टेंस ले ली। ठीक है, A endorses it to C who takes it as a holder in due course. अब देखिए ए ने क्या कर दिया, इसको कर दिया एंडोर्स किसी तीसरी पार्टी को, सी को, जिसने एक तरीके से क्या ले लिया, गुड फेथ में ले लिया। अब देखिए बोला था instrument is purge of its defect, इसका मतलब क्या है, देखो जो इंस्ट्रूमेंट है वो अपने डिफेक्ट से क्या हो गया, शुद्ध हो गया, ऐसे बोल रहा है। Instrument is purge of its defect and C get a good title to it. तो इंस्ट्रूमेंट जो हो गया वो क्या हो गया, अपने डिफेक्ट जो था, इसमें आपको बताया कि डिफेक्ट क्या था, फ्रॉड था, लेकिन वो शुद्ध क्यों हो गया, क्योंकि सी के पास गुड फेथ में आया। किसमें आया, गुड फेथ में। सी को अगर पता होता ए के फ्रॉड के बारे में तो उस केस में सी बी से पैसा रिकवर नहीं कर पाएगा, बी से पैसा रिकवर नहीं कर पाएगा। अब आप बोलोगे सर बी ने एक्सेप्टेंस दी हुई है, बी बाद में पैसे क्यों देगा, बी के बी के ऊपर तो फ्रॉड किया गया है। देखो सी बी से ले लेगा, लेकिन बी बाद में क्या करेगा, ए पर केस भी कर सकता है कि इसने फ्रॉड किया हुआ है। लेकिन यहाँ पर सी को उस बिल का एक अच्छा टाइटल मिल गया है क्योंकि उसने गुड फेथ में लिया है। In case C endorses it to some other person, he will also get a good title to it. अब देखिए सी क्या करता है, किसी डी को दे देता है, तो डी को भी एक अच्छा टाइटल मिल जाएगा क्योंकि डी को भी नहीं पता इस डिफॉल्ट के बारे में, इस फ्रॉड के बारे में। ओके, तो यहाँ पे ये बोल रहा है except when he is also a party to fraud played by A. Except when he is also a party to fraud played by A मतलब क्या हो गया कि सी को फ्रॉड के बारे में पता था या डी और सी दोनों को फ्रॉड के बारे में पता था ए के, तो उस केस में हम बोल सकते हैं कि वो गुड फेथ में नहीं होता, तब इनको इनका मैच्योरिटी का पैसा नहीं मिलेगा, मैच्योरिटी का पैसा नहीं मिलेगा, सिंपल केस। अब देखिए उससे पहले एग्जाम्पल फोर कवर कीजिए, फिर आपको एग्जाम्पल थर्ड समझाते हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि फॉर्जरी के केस में क्या होता है, होल्डर इन ड्यू कोर्स का बेनिफिट नहीं मिलता। यहाँ पे एग्जाम्पल फोर में क्या बोल रहा है, a bill of exchange payable to bearer is stolen. एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज था, जैसे मान के चलिए एक्स और वाई के एग्जाम्पल देता हूँ। एक्स ने वाई पर क्या करा, बिल लिख, बिल लिख रखा है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज की बात कर रखे हैं, बात कर रहे हैं। अब देखो ये बोल रहा है कि एक्स ने वाई पर बिल लिखा था, वाई ने एक्सेप्ट कर लिया और वाई ने क्या कर दिया, एक्स को लौटा दिया। एक्स के पास बिल था, अब एक्स ने मान के चलिए किसको दे दिया, जेड को दे दिया, जेड को दे दिया तो एंडोर्स कर दिया था, क्या कर दिया था, एंडोर्स कर दिया था। और बियरर है एक तरीके से बोल सकते हैं जिसके हाथ में भी है वो मैच्योरिटी तक होल्ड करके रख सकता है और सामने वाले से पैसा ले सकता है। तो आपको बताया कि अगर जेड मैच्योरिटी तक रखेगा तो वो वाई से ले सकता है, लेकिन बीच में ही वो चोरी हो गया और ये बोला the thief deliver it to B. यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि ये चोरी हो गया और चोरी करने वाला पर्सन था मान के चलिए ए था, और ए ने किसको दे दिया, बी को दे दिया, किसको दे दिया, बी को, और बी ने क्या कर दिया, उसको गुड फेथ में रख लिया। The thief deliver it to B, a holder in due course, B can recover the money of the bill. तो आपको पता है कि बी ने उसको गुड फेथ में रख लिया, तो अब वो क्या कर सकता है, जो भी ये वाई है, वाई जिसने बिल एक्सेप्ट किया था उससे पैसा रिकवर कर सकता है। आपको पता है कि पैसा किससे रिकवर करेंगे, जो ड्रॉई है एक तरीके से जिसने एक्सेप्ट किया उससे करेंगे ना। जो बिल लिखने वाला है वो तो क्या है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में क्या होता है, ओनर होता है, उससे थोड़ी रिकवर करेंगे। एक मिनट, ये इरेज हो जाए।
तो यहाँ पे नॉर्मल केस आ गया। अब देखिए इसी तरीके से हम क्या कवर करेंगे, हम कवर करेंगे जहाँ पे मैंने बताया फोर्जरी का केस है। फोर्जरी मतलब क्या हो गया कि जो बिल पर साइन है वो नकली कर दिए गए। तो उस केस में आपको बताया कि वो शुरू से ही नल है, उसमें एक तरीके से टाइटल का पार्ट ही नहीं है, वो शुरू से वैलिड नहीं है, तो उस केस में होल्डर इन ड्यू कोर्स का पार्ट आता ही नहीं है। इसका मतलब होल्डर इन ड्यू कोर्स को बेनिफिट मिलता ही नहीं है। यहाँ पे ये बोल रहा है एग्जाम्पल थर्ड में, a bill is payable to A और order, okay, it is stolen from A and the thief forges A signature and endorses. देखिए आई बोलिए या ई बोलिए एक ही बात होती है, एंडोर्सेस बोलिए एंडोर्सेस बोलिए। तो देखिए a bill is payable to A और ऑर्डर, इसका मतलब क्या है, ए या उसके ऑर्डर पर पर्सन को पैसा मिलेगा, या तो ए को मिलेगा या उसके ऑर्डर पर एक सर्टेन पर्सन को। तो यहाँ पे क्या बोल दिया कि उसके ऑर्डर पर किसी पर्सन को मिल जाएगा या ए को मिल जाएगा। लेकिन क्या हो गया कि ये ए से स्टोलन हो गया। अब ऐसे बोल सकते हो ना आपको कि हम बोल सकते हैं कि अगर मान के चलिए एक एक्स नाम का पर्सन है, उसने ए पर बिल लिखा और उसको प्रॉमिस किया कि मैं आपको अमाउंट दे दूंगा। अब वो बिल ए के पास पड़ा हुआ है, ऐसे हो सकता है। या जब बिल्स ऑफ एक्सचेंज की बात करते हैं तो उसमें ऐसे बोल सकते हैं कि ए ने बिल लिखा किस पर, एक्स पर, एक्स ने एक्सेप्टेंस दी और ए के पास वापस से बिल आ गया, ए उसको होल्ड करके बैठा है, लेकिन वो क्या हो गया, रास्ते में ही चोरी हो गया या किसी ने क्या कर दिया उसके ऑफिस से चुरा लिया और थीफ ने क्या कर दिया उस पर ए के जाली सिग्नेचर कर दिए, and the thief forges A signature and endorses it to B. अब देखिए थीफ ने क्या कर दिया, उस पर जाली सिग्नेचर कर दिए ए के नकली, और आपको बताया कि वो ए के पास तो था नहीं, ए तो उसको होल्ड करके बैठा था, लेकिन उसमें नकली सिग्नेचर कर दिए ए के और एंडोर्स कर दिया बी को। अब ए को तो इसके बारे में पता ही नहीं है। Who take it as a holder in due course, जिसमें बी ने क्या कर दिया उसको एच डी सी के फॉर्म में ले लिया, एक गुड फेथ में ले लिया। बी को ये नहीं पता था कि ये चोरी का है और ये ए का है अच्छा टाइटल, लेकिन बी ने तो किसी दूसरे पर्सन से खरीदा, मान के चलो जेड से खरीदा था, किससे लिया था, जेड से लिया हुआ था। तो यहाँ पे बोल रहा है कि B can not recover the money, क्यों? क्योंकि फॉर्जरी का केस है। किसका केस है, फॉर्जरी का। It is not a case of defective title, ये डिफेक्टिव टाइटल का पार्ट नहीं है, but a case where a title is absolutely absent. तो इसका मतलब याद रखना, जब भी फॉर्जरी का केस आता है, नकली बिल, हम बोल सकते हैं कि आर्टिफिशियल साइन का केस आता है, सिग्नेचर क्या होते हैं, नकली होते हैं, जाली होते हैं, तो वो नलिटी के बराबर होते हैं। तो नलिटी का मतलब डिफेक्टिव टाइटल नहीं है, टाइटल ही नहीं है, इसका मतलब टाइटल ही एब्सोल्युटली एब्सेंट है। The thief does not get any title, therefore can not transfer any title to it. तो बाकी केसेस में थीफ ले सकता था, एग्जाम्पल फॉर्म में आपको पता है कि थीफ ने डिलीवर कर दिया बी को, तो बी होल्डर बन गया, अब बी रिकवर कर सकता है मनी, क्योंकि यहाँ पे फॉर्जरी का केस नहीं है। लेकिन यहाँ पर अगर जाली साइन, नकली साइन का केस है, तो उस केस में जो थीफ है उसको टाइटल नहीं मिल रहा और वो डिफेक्टिव नहीं कहला रहा, क्योंकि यहाँ पे टाइटल ही क्या है, एब्सेंट है, टाइटल है ही नहीं, तो वो ट्रांसफर कर ही नहीं सकता।
As B in this case prima facie become a purchaser of the bill for value and in good faith before the bill become payable, he can be considered as holder in due course. देखिए बोल रहा है उसको कहा जा सकता है लेकिन नहीं कहेंगे। But where a signature on the negotiable instrument is forged, ये नलिटी का पार्ट बन जाते हैं। तो जैसे ही नलिटी का पार्ट बन गए तो holder of forged instrument can not enforce payment there. इसका मतलब क्या है, जो बी है, जो होल्डर है, वो एनफोर्स नहीं कर सकता, वो ये नहीं बोल सकता कि मुझे पेमेंट दो, वो पेमेंट रिकवर नहीं कर सकता। जो भी ड्रॉई है उससे वो पेमेंट रिकवर नहीं कर सकता। In the event of holder being able to obtain payment in spite of forgery, he can not retain the money. अब देखिए क्या बोल दिया, चलो मान के चलिए कि फॉर्जरी के केस में भी जो ये बी है जिसने गुड फेथ में लिया था, होल्डर इन ड्यू कोर्स कहलाता, लेकिन वो फॉर्जरी का केस था, नलिटी आ गया, तो उस केस में जो एक्सेप्ट करने वाला है उससे वो ले लेगा। लेकिन मान के चलिए अगर उसने ले लिया तब भी वो रोक के नहीं रख सकता, उसको वापस से देना पड़ेगा, यानी रिटर्न करना पड़ेगा। गुड मॉर्निंग विवेक, लेट हो गई काफ़ी आज, कोई बात नहीं। देखिए गुड फेथ की बात कर रहा है तो मैंने क्या बताया कि गुड फेथ में तो लिया है बी ने, लेकिन आपको बताया कि बी को जब एक्स से पैसा मिल गया तो वापस से बी को क्या करना पड़ेगा, एक्स को लौटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये फॉर्जरी का केस है और फॉर्जरी के केस में क्या होता है, जिसने भी चाहे गुड फेथ में भी लिया, यानी होल्डर इन ड्यू कोर्स आप कहला रहे हो, लेकिन आपके पास पावर नहीं होगा, आपके पास मनी को रिटेन करने का पावर नहीं होगा, आपको वापस से लौटाना पड़ेगा। अगर आपने मनी ले लिया, पहली बात तो आपको मनी मिलेगा ही नहीं, लेकिन अगर ले भी लिया तो आपके पास पावर नहीं उसको रोक के रखने का, आपको वापस से देना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये बोल रहा है, देखिए आगे यही बोल रहा है कि क्या, एक मिनट ये ले लेते हैं। True owner may sue on tort the person who had received. देखो टॉर्ट मतलब जो रॉन्ग किए, तो ट्रू ओनर क्या कर सकता है, कोर्ट में केस कर सकता है पर्सन हु हैड रिसीव्ड, जिसने क्या कर रखा है वो बिल रिसीव किया है। The principle is universal in character by reason whereof even a holder in due course is not exempt from it. इसका मतलब होल्डर इन ड्यू कोर्स को इस केस में एक्सेप्शन, वो क्या बोलते हैं, एक तरीके से फायदा नहीं मिल रहा, यहाँ पे नुकसान ही हो रहा है। क्यों? क्योंकि फोर्जरी के केस में वहां पे गुड फेथ अप्लाई नहीं होता, वहां पे टाइटल डिफेक्टिव का केस नहीं आता। यहाँ तो हम क्या बोलते हैं, टाइटल ही एब्सेंट है, टाइटल की उपस्थिति ही नहीं है, टाइटल ही अनुपस्थित है। तो ये हो गया। A holder in due course is protected when there is defect in title. तो देखिए क्या बोल रहा है, होल्डर इन ड्यू कोर्स को कब प्रोटेक्ट किया जाता है, जब टाइटल में डिफेक्शन हो। अगर टाइटल ही डिफेक्टिव नहीं है, क्योंकि आपको बताया कि टाइटल ही नहीं है, टाइटल ही एब्सेंट है, तो उस केस में आपको बताया कि फोर्जरी के केस में टाइटल एब्सेंट हो गया और बी अपना अमाउंट रिकवर नहीं कर सकता। तो यहाँ पे बोल रहा है but he derives no title when there is entire absence of title as in the case of forgery, क्योंकि एक जो चोर है वो अच्छा टाइटल नहीं दे पाया सामने वाले को। Hence B can not receive the amount on the bill, इसलिए बी क्या कर सकता है, अमाउंट रिकवर नहीं कर सकता। लेकिन बाकी सारे नॉर्मल केसेस में रिकवर कर सकता है। चोरी वाले केस में रिकवर कर रहा था, लेकिन आपको पता है कि अगर उस पर जाली साइन है तो रिकवर नहीं कर सकता, ठीक है, उस पर जाली साइन है तो रिकवर नहीं कर सकता, बस ये लाइन याद रखना। अब देखिए पेमेंट इन ड्यू कोर्स की बात कर रहे हैं। पेमेंट इन ड्यू कोर्स का मतलब क्या होता है, अगर मैंने बोला कि मैंने एक बिल ड्रॉन किया या मैंने एक चेक ड्रॉन किया, ये मान के चलिए मैंने एक चेक ड्रॉन किया और बी को वो चेक मिल गया, मेरा एसबीआई बैंक है तो मैंने किस पे ड्रॉन किया, एसबीआई बैंक पे, मतलब मेरा जो चेक बुक है उसमें एसबीआई बैंक का चेक है, वो मैंने सामने वाले बी को दे दिया, बी ने अपने आईसीआईसीआई बैंक में जमा करा दिया।
फिर बाद में मैं अपने बैंक को बोलता हूँ अरे नहीं नहीं आपको इसको पेमेंट नहीं करना चाहिए था, आपने गलती कर दी। तो च-, जो बैंक है एसबीआई बैंक, वो क्या बोलेगा कि भैया आपने ही तो चेक पर नाम लिखा था किसका, बी का, आपने जब चेक काटा तो उसमें आपने क्या लिखा, पे टू बी, ये लिखा, तो हम तो बी को ही पे करेंगे, उस पर डेट भी लिख दी, और सामने वाले बी ने क्या कर दिया, बैंक में भी जमा करा दिया, तो वो तो आपकी लापरवाही किसकी है, आपकी। तो यहाँ पर बैंक की लापरवाही नहीं है और बैंक ने तो अच्छे फे-, फे-, फेथ में यानी रीजनेबल ग्राउंड पे ही काम किया है। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, इसे बोलते हैं पेमेंट इन ड्यू कोर्स। इसका मतलब payment in accordance with the apparent tenor of the instrument in good faith. तो इसका मतलब क्या है कि जो चेक लिख रहा है उसका जो बैंक है, जिसको हम बोलते हैं ड्रॉई, क्या बोलते हैं, ड्रॉई, वो क्या कर रहा है, एक अच्छे फेथ में काम कर रहा है और टेनोर के अकॉर्डिंग ही क्या कर रहा है, पैसा डाल रहा है, टेनोर के अकॉर्डिंग ही टर्म दे रखी है उसके अकॉर्डिंग ही चेक को क्लियर कर रहा है, and without negligence to any person in possession thereof under circumstances which do not afford a reasonable ground for believe that he is not entitled to receive payment of the amount therein mentioned. देखिए यहाँ पर अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो ये नॉट काट दीजिए एक बार, और यहाँ पे भी नॉट काट दीजिए। अब पढ़िए कि which do afford a reasonable ground for believing that he is entitled to receive payment of the amount therein mentioned. तो इसका मतलब क्या है कि जो बैंक है जब वो चेक क्या करेगा, एक तरीके से क्लियरिंग हाउस के थ्रू क्लियर कराएगा, तो उसको तो यही लगेगा ना एसबीआई बैंक को कि यार बी का नाम लिखा है तो बी को ही पे करेंगे, बी का नाम लिखा है तो बी को ही पे करेंगे, सीधी सी बात है। यहाँ पर ए ने मना ही नहीं करा, पर आपको पता है कि बी का नाम लिख दिया, क्लियर हो गया, बाद में ए बोल रहा है कि आपने कैसे पेमेंट कर दिया, तो एसबीआई बैंक क्या बोलेगा, जब आपने बी का नाम लिखा हुआ है उसमें डेट बिल्कुल स्पेसिफिक लिखी हुई है, तो हम तो उसको ही पेमेंट करेंगे ना, हमारी कुछ भी गलती नहीं है, हमने तो गुड फेथ में ही काम किया है, गलती किसकी है, आपकी है, आपको नाम लिखना नहीं चाहिए था। इसका मतलब अगर कोई पर्सन है जो कि चेक लिख रहा है, अगर उसने गलत नाम लिख दिया तो उसकी गलती होगी, सामने वाले बैंक की गलती नहीं होगी, क्योंकि उसने गुड फेथ में काम किया, उसकी कोई लापरवाही नहीं रही है। और यहाँ पे कोई ग्राउंड बिलीव करने का भी नहीं था कि जो पर्सन एंटाइटल कर रहा है रिसीव उसको तो मिलेगा ही मिलेगा, तो बैंक को तो ये लग रहा है कि बी को तो मिलेगा ही मिलेगा क्योंकि बी का नाम है, उसको थोड़ी पता था कि इसको नहीं मिलेगा राइट, या ये एक तरीके से फ्रॉड का केस है, उसको थोड़ी पता था बैंक को, क्योंकि लिखा किसने चेक, ए ने लिखा है, किस पे लिखा है, बी पे लिखा है, तो बैंक को तो यही लगेगा कि हाँ बी को ही पैसा मिलेगा। ओके, कह रहा था वर्ड और bearer of the instrument is inoperative in view of section 31 of RBI act which provide that no person in India other than Reserve Bank of India or central government can make or issue promissory note payable to bearer of the instrument. तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि कोई भी पर्सन यहाँ पे और द बियरर ऑफ इंस्ट्रूमेंट जब भी लिखा होता है तो ये बोल रहा है कि आरबीआई एक्ट के अकॉर्डिंग सेक्शन 31 के अकॉर्डिंग इनऑपरेटिव है, किसके केस में, which provide that no person in India other than RBI central government. RBI central government के अलावा कोई भी पर्सन ना बना सकता है ना इशू कर सकता है प्रॉमिसरी नोट, जो कि किसको पेबल हो, बियरर टू द इंस्ट्रूमेंट।
यानी उस पर एक सर्टेन पर्सन का नाम होना चाहिए, सर्टेन पर्सन का नाम होना चाहिए। जब भी प्रॉमिसरी नोट इशू करे तो ये बोल रहा है कि आरबीआई सेंट्रल गवर्नमेंट के अलावा जो भी पर्सन इशू करता है तो उसमें क्या होना चाहिए, बियरर का नाम होना चाहिए। ये आरबीआई एक्ट के अकॉर्डिंग दे रखा है। इसका मतलब आरबीआई के पास पावर और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है कि वो बियरर ऑफ द इंस्ट्रूमेंट नाम से जो प्रॉमिसरी नोट है वो इशू कर सकता है, लेकिन और कोई इशू नहीं कर सकता। यहाँ पे जनरली ये दे रखा है। अब देखिए डिस्टिंक्शन जो बताया था उसमें क्या था, ये मैंने आपको बता दिया था। प्रॉमिसरी नोट और बिल्स ऑफ एक्सचेंज में क्या फर्क है कि ये सेक्शन 4, ये सेक्शन 5, यहाँ पे दो पार्टी, यहाँ पे तीन पार्टी, आपको पता है। यहाँ पे एक और पार्टी आ सकती है, लेकिन अगर क्या है गारंटी का पार्ट आ गया तो उसमें गारंटी, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी का पार्ट भी अप्लाई हो गया, तो एक श्योरिटी भी हो जाता है, एक गारंटर भी हो जाता है। आपको पता है कि एक पर्सन बोल रहा है कि मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ आपको पे कर दूंगा, आप मुझे एडवांस दे दीजिए, लोन दे दीजिए, तो उसकी गारंटी भी चाहिए होती है। तो सामने वाला क्या बोलेगा, ठीक है मैं आपको एडवांस देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन गारंटी दो, गारंटी दो, तो कोई ना कोई श्योरिटी भी आ सकता है। अब देखिए इसमें प्रॉमिस टू पे आता है, इसमें ऑर्डर टू पे आता है। इसमें आपको पता है कि डायरेक्शन की बात करता है, किसकी बात करता है कि ड्रॉवर डायरेक्शन देता है ड्रॉई को कि मेरे पर्सन को, यानी मुझे, सर्टेन पर्सन यानी मुझे, या मेरे बिहाफ पर, मेरे ऑर्डर पर किसी और पर्सन को आपको पे करना है इस पर्टिकुलर मैच्योरिटी डेट पर। 3 महीने का बिल है, उसमें 3 दिन ग्रेस के, जैसे आपको पता है। ग्रेस का भी मैंने नीचे कवर किया है, अलग से आपको पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं होती। अब बिल्स ऑफ एक्सचेंज में ऐसे बोलते हैं कि लिखते हुए कोई कंडीशन नहीं होती, लेकिन जो एक्सेप्ट कर रहा है तो वो कंडीशनली एक्सेप्ट कर सकता है, ठीक है, लेकिन लिखते समय कोई कंडीशन नहीं होती। ये जनरली मैंने कहीं पढ़ा था तो उसमें भी ये लिखा हुआ था कि बिल क्या कर सकते हैं, जब भी ड्रॉन करते हैं तो उसमें कंडीशन नहीं होती, लेकिन जो एक्सेप्ट कर रहा है उस पर कंडीशन का वर्ड अप्लाई हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर जो दे रखा है, यहाँ पे क्या बताया था मैंने कि मेकर की लायबिलिटी प्राइमरी एब्सोल्यूट है, यानी उसको ही पे करना पड़ेगा। आपको पता है कि जो सेलर है जिसने गुड्स बेचा है उस पर बिल लिखा गया, किसने लिखा, मेकर ने, बायर ने, क्योंकि वो प्रॉमिस दे रहा है, तो यहाँ पे मेकर की प्राइमरी लायबिलिटी बनती है और एब्सोल्यूट बनती है। लेकिन यहाँ पे लायबिलिटी ऑफ द ड्रॉई लिखा है ना, इसकी जगह ड्रॉअर लिख दीजिए, यानी ड्रॉअर कर देंगे हम, याद रखना। तो यहाँ पे liability of drawer of a bills of exchange is secondary and conditional. इसका मतलब क्या है, देखिए अगर आपको बोल रहा है कि ए एक ड्रॉवर है जिसने ऑर्डर दिया बी को, ड्रॉई को, ओके ये मैंने लिख दिया, ये मैंने लिख दिया ड्रॉई। अब देखिए ए एक सेलर था और बी क्या था, बायर, और ड्रॉई को ऑर्डर दिया कि 2 महीने बाद आफ्टर 2 मंथ आपको क्या करना है, पे करना है, कितना, 20,000 पे करना है। यहाँ पर ए को बीच में ही पैसों की जरूरत हो गई, तो क्यों, क्योंकि एक क्रेडिटर आ गया, ए का एक क्रेडिटर था एक्स, एक्स ने उससे पैसे मांग लिए, तो ए ने एक्स को बोला कि ये आप बिल ले लीजिए, मैं आपको एंडोर्स कर देता हूँ, ठीक है, और उसको 2 महीने तक आप होल्ड करके रखना, या जो भी अभी पीरियड बचा है वहाँ तक होल्ड करके रखना, और बी से आप पैसे ले लेना। अब मान के चलिए कि अगर बी पे नहीं कर पाता, ठीक है, आपको पता है कि यहाँ पे लाइबिलिटी किसकी है, सबसे पहले प्राइमरी बी की है, यानी ड्रॉई की प्राइमरी लाइबिलिटी है।
लेकिन अगर बी पे नहीं कर पाता तो उस केस में जो ए है ड्रॉवर, बाद में उसको पे करना पड़ेगा एक्स को। यही तो हो गया, क्योंकि अगर आपको पता है कि एक्स पैसे लेने गया और बी पे नहीं कर पाया तो एक्स बाद में किसको पकड़ेगा, ए को ही पकड़ेगा, क्योंकि एक्स के लिए ए क्या है, डेटर है। एक्स को किससे पैसे लेने, ए से, क्योंकि ए ने एक्स से माल खरीदा हुआ है, ए ने फिर बी को माल बेचा हुआ है, ए बी से पैसे लेता, लेकिन आपको पता है कि ए को बीच में पैसों की जरूरत हो गई क्योंकि उसको पे करना था एक्स को, तो वो उसको क्या करता है, बिल दे देता है, एंडोर्स कर देता है। एक्स ने मैच्योरिटी पर रखा और वो बी के पास गया, बी ने नहीं दिया, बी ने नहीं दिया, तो एक्स बाद में किसको पकड़ेगा, ए को ही पकड़ेगा। तो यहाँ पे ड्रॉअर की जो लाइबिलिटी है वो क्या है, सेकेंडरी है और कंडीशनल है, सेकेंडरी और कंडीशनल है। गुड मॉर्निंग पारुल। तो देखिए ये पार्ट आ गया। अब आप देखिए डिस्टिंक्शन बिटवीन प्रॉमिसरी नोट और चेक का पार्ट है, ये भी कवर कर लेते हैं। और उसके बाद ये है बिल्स ऑफ एक्सचेंज और चेक का पार्ट, और मेरे अकॉर्डिंग आपका अभी सारा पार्ट खत्म, फिर अगली वीडियो से कवर करेंगे। फिर भी चलिए देखते हैं कि यहाँ पे क्या दे रखा है। देखिए प्रॉमिसरी नोट सेक्शन 4 है और आपको पता है चेक सेक्शन 6 है। मैंने आपको बताया था 4 5 6 ऐसे याद रख लेना। 4 में आपको पता है क्योंकि कभी-कभी आपका लिस्ट 1 लिस्ट 2 इस तरीके से आ जाएगा। तो प्रॉमिसरी नोट में क्या होगा आपका, अ, सेक्शन 4, सेक्शन 5 किससे रिलेटेड हो गया आपका बिल्स ऑफ एक्सचेंज, और, अ, सेक्शन 6 जो है वो चेक से रिलेटेड हो गया। इस तरीके से आपको याद रखना है। देखिए सेक्शन 4 है, सेक्शन 6 है, फिर देखिए यहाँ पे बोले दो पार्टी है, मेकर पे ही सेम वही लाइन आ गई जो अभी हमने पढ़ी थी। यहाँ पे देखिए तीन पार्टी आ गई, ड्रॉवर ड्रॉई पे ही। याद रखना कि मैंने आपको ये भी बताया हुआ है कि जब आप बिल्स ऑफ एक्सचेंज का भी डिफरेंस कवर करेंगे तो उसमें क्या है कि जो ड्रॉई वो कोई भी पर्सन हो सकता है, बैंकर भी हो सकता है। अभी आप पढ़ेंगे जब डिफरेंस तो आपको पता चल जाएगा। पर चेक में जो ड्रॉई होता है वो हमेशा कौन होता है, बैंकर ही होता है, आपका बैंक, क्योंकि आप उस पर ड्रॉन करते हो, आप उस पर ड्रॉन करते हो। ओके अर्पण, गुड मॉर्निंग अर्पण। अब देखिए प्रॉमिसरी नोट में क्या बोल रहा है, it contains a promise to pay the sum with interest और without interest at a later date. आपको पता है ऊपर जब मैंने आपको एग्जांपल बताए थे प्रॉमिसरी नोट में, और मुझे ऊपर जाना पड़ेगा थोड़ा समझाने के लिए, तो मैं चल जाता हूँ, क्योंकि देखो इसके बिना मजे भी नहीं आते समझाने के बिना, नहीं तो मैं ऊपर लाइन पढ़ सकता हूँ, हर लाइन, हर लाइन को समझाएंगे तभी तो थोड़ा पता चलेगा कि आपका क्या पार्ट है। देखो, अ, जैसे मैंने यहाँ पे वैसे शायद कवर नहीं कर रखा, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसे भी हो सकता है, I promise to pay B और order rupees five hundred and interest at the rate five percent per annum. तो देखो आपको पता है कि ये कैपेबल टू सर्टेन है, किसको सर्टेन किया जा सकता है, capable to certain. Sir next video इस टॉपिक की कब आएगी? अर्पण ये तो चली रही है, ये तो आपको मिल जाएगी, और अगली वीडियो आज नाइट में ही मेरे हिसाब से मैं प्रोवाइड कर दूंगा 10 बजे।
तो ये तो आपको मिली जाएगी, ये तो आपको मिली रही है, पहली वीडियो मैंने दे ही दी है, उसका भी लिंक मैं चाहे तो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आपको पता ही है कि आप पेज पे जा सकते हो, वहाँ से आप देख सकते हो। और इसके बाद आप ये वाली भी देख लेना, उसके बाद थर्ड वाली देख लेना। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो I promise to pay B और order rupees five hundred and interest at the rate five percent per annum. अब देखिए अमाउंट नहीं है, मैंने आपको बताया था प्रॉमिसरी नोट में कंडीशन में कि क्या होना चाहिए, अमाउंट होना चाहिए। जब आप ऊपर देखोगे तो वहाँ पे ये था, ये रहा, it must call for payment in money and money only, ये था, ठीक। अब देखिए यहाँ पे जो इंटरेस्ट है वो भी मनी की बात करेगा, क्योंकि इंटरेस्ट में जो पाँच परसेंट पर एनम है उसको फिक्स किया जा सकता है कि भाई कितना अमाउंट, कि पाँच सौ का पाँच परसेंट, क्योंकि पाँच सौ पे नहीं कर पाया तो पाँच सौ का पाँच परसेंट, अगर उसने दो सौ पे कर दिया तो बाकी तीन सौ रुपये, तीन सौ का पाँच परसेंट, तो वो एक फिक्स किया जा सकता है। लेकिन देखिए इसको फिक्स नहीं किया जा सकता, ये मैंने बताया था, ये वाला I promise to pay Y rupees ten thousand all other sums. अब कौन से सम ये तो पता ही नहीं, लेकिन यहाँ पे तो आपको पता है कि इंटरेस्ट किसी न किसी पार्ट में निकलेगा पाँच परसेंट पर एनम, तो किस पे निकलेगा, ड्यू अमाउंट पे, तो इसको फिक्स किया जा सकता है। तो यहाँ पे यही बोल रहा है प्रॉमिसरी नोट में। आ जाइए अब कहाँ गया, ये रहा कि promissory note contain a promise to pay the sum with interest और without interest at a later date. आपको बताया दो महीने तीन महीने का बिल लिखा गया, नॉर्मल सा part. A cheque is payable immediately on demand without any days of grace. तो मैंने आपको बताया था कि इसमें ग्रेस के डेज जो थ्री डेज है वो नहीं जुड़ते हैं और इमीडिएटली डिमांड पर पेबल होता है। जबकि आपको बताया कि जैसे बिल्स ऑफ एक्सचेंज बोलते हैं वो एक फ्यूचर डेट पर भी हो सकता है और डिमांड पे भी हो सकता है। ऐसे बहुत सारे केस आ सकते हैं ना बिल्स ऑफ एक्सचेंज के। इस तरीके से पढ़िए, पढ़िए आपको आराम से समझ में आएगा। Promissory note is not crossed, cheque can be crossed. आपको पता है कि प्रॉमिसरी नोट को क्रॉस नहीं कर सकते हैं, उस पर अकाउंट पे ही नहीं लिख सकते हैं, एंड कंपनी नहीं लिख सकते हैं, नॉट नेगोशिएबल नहीं लिख सकते हैं, लेकिन चेक पर तो लिखा जा सकता है। चेक के मैंने आपको ऊपर भी टाइप बताया, जिन्होंने नहीं कवर करे तो बाद में आप जैसे ये लाइव एंड होगा तो वीडियो को जरूर देखना, आपको पता चल जाएगा। फिर देखिए no protection is available to the payee of note. तो जो पेई ऑफ नोट मतलब क्या हो गया, जो रिसीवर है, हमारे केस में हम बोल सकते हैं प्रॉमिसरी नोट में कौन होता है, मेकर जो होता है वो बायर होता है मोस्टली, क्योंकि या तो उसने लोन ले रखा है या उसने माल खरीद रखा है, ऐसे बोल सकते हैं। तो लोन रिसीवर हो सकता है, बायर हो सकता है। पेई कौन होता है, लोन प्रोवाइडर, या हम क्या बोलेंगे सेलर होगा, जिसको पैसा मिलेगा। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, no protection is available to the payee of note. Note के जो पेई है उसको कोई प्रोटेक्शन अवेलेबल नहीं होती। लेकिन यहाँ पे क्या बोल दिया कि स्टैट्यूटरी प्रोटेक्शन अवेलेबल होती है बैंकर को, क्योंकि आपको पता है कि अगर, अ, जैसे हमने चेक लिखा और आपको पता है कि अगर बाउंस हो गया, हमने चेक लिखा बाउंस हो गया क्योंकि हमारे बैंक में सफिशिएंट पैसा नहीं था, तो आपको पता है कि सामने वाले बैंक में भी नहीं गया पैसा और हमारे बैंक से भी कटा नहीं, तो प्रोटेक्शन होती है। वो सामने वाला क्या करेगा, आपसे चार्जेस जो भी डिसऑनर चार्जेस है वो तो लेगा ही लेगा, और एक तरीके से क्रिमिनल लाइबिलिटी भी आप पे इम्पोज कर सकता है। आप पे क्या क्रिमिनल लाइबिलिटी इंपोज हो सकती है, जेल की सजा भी हो सकती है। एक पर्टिकुलर देखो क्या होता है, प्रोविजन होते हैं जो शायद मेरे हिसाब से सेक्शन 138 है उसमें बोलता है जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है, आप एक बार गूगल पे सर्च करना सेक्शन 138, तो वहाँ पे क्रिमिनल लाइबिलिटी भी आती है। देखिए एक सिविल लाइबिलिटी होती है, सिविल लाइबिलिटी तो मतलब क्या हो गया, नॉर्मल डैमेजेस आपको देने पड़ते हैं, जो भी आपने नुकसान किया वो डैमेज जितना अमाउंट है वो देना पड़ता है। एक होती है क्रिमिनल, जिसमें क्या होता है कि आपको कन्विक्शन भी मिल सकती है, क्या बोलते हैं उसको, प्रोसिक्यूशन, यानी आपको सजा भी मिल सकती है, आपको जेल की सजा भी हो सकती है और आपसे फाइन भी लिया जा सकता है। या तो जेल की सजा होगी या फाइन होगी या दोनों होंगी, तो वो जनरली क्रिमिनल लाइबिलिटी में आ जाते हैं। ठीक, तो यहाँ पे ये बोल रहा है promissory note can not be self drawn. आप खुद को थोड़ी बोलेंगे I promise to pay myself, ऐसे थोड़ी होगा, आपको बताया कि ऐसा हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, I promise to pay myself वाला पार्ट हो ही नहीं सकता। यहाँ पे ये बोल रहा है a cheque can be self drawn और बियरर चेक। चेक खुद भी लिख सकते हैं, सेल्फ ड्रॉन और बियरर चेक। आपको पता है कि आपके पास चेक है, आपको पैसे चाहिए तो आप खुद के नाम पे सेल्फ नाम से लिख सकते हो। सेल्फ लिख दिया तो इसका मतलब क्या है, कोई भी जाके पैसे निकाल के आ सकता है, तो आप खुद भी जाके पैसे निकाल के आ सकते हो, या बियरर चेक भी हो सकता है। तो किसी पर्सन के नाम पे भी लिख सकते हो और आपको पता है कि अगर आपने सेल्फ लिख दिया तो आप खुद भी निकाल के आ सकते हो। जबकि प्रॉमिसरी नोट आप खुद को पेमेंट करने का वचन नहीं देते हो। A promissory note can not be self drawn. No criminal liability shall be impose on the maker. जबकि आपको बताया कि यहाँ पर criminal liability may be impose on drawee for the dishonour of cheque in certain circumstances. देखिए क्रिमिनल लाइबिलिटी में भी इम्पोज ऑन ड्रॉई नहीं है, ऑन ड्रॉवर है, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि इस केस में कौन होगा क्रिमिनल लाइबिलिटी इंपोज करने पर। क्रिमिनल लाइबिलिटी में भी इम्पोज ऑन ड्रॉवर, ड्रॉवर पर, ड्रॉवर पर इम्पोज की जा सकती है, क्योंकि लिखने वाला, लिखने वाले का ही डिसऑनर हुआ है। यहाँ पे बैंक का क्या मतलब होगा, बैंक पे थोड़ी क्रिमिनल लाइबिलिटी होगी। यहाँ पे लाइबिलिटी जो होगी वो किस पे होगी, ड्रॉवर पे, जो चेक लिख रहा है, क्योंकि उसके अकाउंट में सफिशिएंट पैसा नहीं है और चेक बाउंस हो गया। ठीक, तो आपको पता है कि उसमें दो साल तक की सजा भी हो सकती है और समथिंग क्या होता है, फाइन होता है जो चेक के अमाउंट का दुगना होता है, ऐसा समथिंग होता है। एक बार 138 पे जाके देख लेना, मेरे हिसाब से यही कि दो साल तक की सजा और जो चेक का अमाउंट है, जो डिफॉल्टेड अमाउंट है, उसका दुगना फाइन देना पड़ सकता है, या दोनों हो जाती है, क्या हो जाती है, या दोनों हो जाती है। स्टाम्प देखिए इसमें बोला नेसेसरी है, इसमें स्टाम्प नेसेसरी होती नहीं है। आपने चेक देखा होगा उस पर स्टैम्प नहीं होती, लेकिन जब आपने प्रॉमिसरी नोट या बिल्स ऑफ एक्सचेंज का फॉर्मेट देखा तो उसमें होता ही है जनरली। देखिए यहाँ लिमिटेशन तीन साल की, इसका मतलब प्रॉमिसरी नोट है, उससे रिलेटेड एक्स पार्टी ने वाई को क्या करा, प्रॉमिस करा पे करने के लिए। अब वाई जो है वो तीन साल के अंदर केस कर सकता है ना, अगर एक्स पेमेंट नहीं करता तो आपको पता है कि इसमें जो लिमिटेशन है टाइम की वो तीन साल तक की हो सकती है। लेकिन यहाँ पे जो लिमिटेशन है वो तीन मंथ की है चेक पे। ये देखिए छः मंथ नहीं है, गलती से सिक्स मंथ लिखा हुआ है, तीन महीने की, क्योंकि आपको पता है कि आपने चेक लिखा तो वो तीन महीने तक वैलिड रहेगा। तो लिमिटेशन जो टाइम की है लिमिटेशन एक्ट के थ्रू वो तीन महीने की है, और यहाँ पर आप देख सकते हो प्रॉमिसरी नोट पे वो तीन साल की है। फिर देखिए आप बिल्स ऑफ एक्सचेंज और चेक का difference, bills of exchange section five, cheque section six, यहाँ पे तीन पार्टी, यहाँ पर भी तीन पार्टी। यहाँ पे जो ड्रॉई है वो कोई भी हो सकता है, बैंक भी हो सकता है, लेकिन चेक में जो ड्रॉई है वो हमेशा बैंकर ही होगा। Bills of exchange are not cross, आपको पता है, और चेक क्या होता है, क्रॉस होते हैं, हमने पढ़ लिया। जनरली देखिए तीन, तीन दिन जो ग्रेस के होते हैं वो जुड़ जाते हैं।
ठीक है। Generally 3 days of grace are given for the payment in case of bills of exchange. However, this convenience is not allowed in case of bills of exchange payable on demand. लेकिन जहां पर आपको पता है कि एक ड्रॉवर लिख रहा है कि मैं आपसे जब भी मांगू, पेबल ऑन डिमांड, जब भी मांगू आपको देने पड़ेंगे, तो उस केस में बोल रहा है कि जरूरी नहीं है कि ये कन्वीनियंस अवेलेबल हो जब पेबल ऑन डिमांड हो, ठीक है। However, this convenience is not allowed in case of bills of exchange payable on demand, तब वो 3 दिन ग्रेस के जरूरी नहीं है अलाउ हो। फोर्थ में क्या बोल दिया इस पॉइंट में, चेक में immediate payment is required in case of cheque, no grace days are allowed. आपको पता है कि वो 3 दिन ग्रेस के नहीं जुड़ते हैं। ओके, एक मिनट, ओके। अब देखिए इसका फिफ्थ पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट क्या बोल रहा है, anybody including banker may be a drawee in case of bills of exchange, the drawee is always a banker. यहाँ पे क्या बोलती है कि कोई भी चाहे बैंकर भी हो वो ड्रॉई बन सकता है। और यहाँ पे मैंने क्या बताया था, ड्रॉई हमेशा बैंकर ही होगा चेक के केस में। अब देखिए बिल्स ऑफ एक्सचेंज में क्या बोल रहा है, it must be accepted before the acceptor can be made liable upon it. आपको पता है कि एक पर्सन ने, ए पर्सन ने, सेलर ने बी पर बिल लिखा, बी एक्सेप्ट कर रहा है। आपको पता है 2 महीने का बिल है तो ये थोड़ी 2 महीने बाद एक्सेप्ट करेगा, जिस दिन लिखा है उसके अगले दिन पहुंचा उसके पास बिल, जैसा पोस्ट के थ्रू पहुंचा, सामने वाले की एक्नॉलेजमेंट आ गया तो वो एक्सेप्ट कर लेगा। जैसे ही एक्सेप्ट हो गया वो लाइबल हो जाएगा। कहने का मतलब जैसे ही 2 महीने हो गए, ड्यू डेट आएगी, मैच्योरिटी डेट आएगी, उसको पे करना पड़ेगा नॉर्मल सा पार्ट। तो it must be accepted before the acceptor can be made liable upon it, उससे पहले उसको ये एक्सेप्ट कर देना जरूरी है। फिर यहाँ पे क्या बोल दिया, it requires immediate payment, it does not require acceptance of the maker. मैंने आपको ये भी बताया था अभी बीच में कि जब चेक लिखा जाता है और जैसे मैंने चेक लिखा, किस पे लिखा, एस बी आई बैंक में, क्योंकि मेरा एस बी आई बैंक में खाता है, तो मेरे अकाउंट में से कट जाएगा और जिसको मैंने दिया है उसको मिल जाएगा, आपको पता है, तो इमीडिएट पेमेंट हो जाता है। इस केस में जिस पे मैंने चेक लिखा है एस बी आई बैंक पे, उसको एक्सेप्ट करने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि ये जो चेक है वो खुद ही एक एक्सेप्टेंस का प्रूफ है कि अगर मैंने चेक लिख लिया और सामने वाले को दे दिया तो इसका मतलब उस बैंक ने एक्सेप्ट कर लिया है, अगर मेरे बैंक में पैसे होंगे तो अपने आप पैसा कट जाएगा और सामने वाले के पास चले जाएगा। Thus the question of acceptance does not arise in case of a cheque. Okay, फिर देखिए बोल रहा है where bill of exchange is not paid and not honoured, a notice of dishonour should be sent to the drawer to charge him. आपको पता है कि अगर बिल्स ऑफ एक्सचेंज पे नहीं किया जाता या ओनर नहीं होता तो डिसऑनर का नोटिस किसके पास चला जाएगा, ड्रॉअर के पास चले आएगा कि आप पे कीजिए। आप ऐसे ही बोल सकते हो ना, देखो आपको पता है कि ए ने बी को क्या कर रखा है, ए ने बी को बोला कि मैंने बिल लिखा है, बी ने एक्सेप्ट कर लिया। अब ए ने क्या कर दिया, उसको एंडोर्स कर दिया बैंक को, क्योंकि ए को पैसों की जरूरत हो गई बीच में। अब बी तो अपने टाइम पे पे करेगा, तो बी बोलेगा कि मैं बीच में क्यों दूं आपको, तो उस केस में ए किसके पास जाएगा, बैंक के पास जाएगा और बैंक से एडवांस ले लेगा, लोन ले लेगा और बोल देगा कि इस बिल को आप होल्ड कर लो। अब बैंक क्या करेगा, बी के पास जाएगा, बी ने मना कर दिया मेरे पास नहीं है, तो उस केस में आपको पता है कि वो डिसऑनर हो गया। क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। तो अब बैंक किसको पकड़ेगा, ए को ही पकड़ेगा। तो उस केस में आपको पता है कि ड्रॉवर ही क्या होगा, चार्ज होगा। यहाँ पे क्या बोल दिया, जहाँ पे चेक डिसऑनर होता है, notice of dishonour is not strictly necessary, dishonour का नोटिस स्ट्रिक्टली जरूरी नहीं है। Banker can return the cheque with the memo refer to drawer which is a sufficient notice.
तो बैंकर क्या करेगा, चेक को रिटर्न कर देगा इस मेमो के साथ ये लिख के हुए कि रेफर टू ड्रॉवर, जो कि एक सफिशिएंट नोटिस है कि हमने नोटिस दे दिया है। यहाँ पे देखिए स्टेचुटरी प्रोटेक्शन अवेलेबल नहीं है, जबकि यहाँ पे क्या बोल रहा है section 85 of NI act 1881 afford protection to banker, यहाँ पे प्रोटेक्शन मिलती है। फिर देखिए सिविल लाइबिलिटी होगी डिसऑनर के केस में, मतलब नॉर्मल डैमेज वैमेज जो भी होता है, आपको पता है कि क्या होगा डिसऑनर के केस में, बिल का डिसऑनर हो गया कि भाई मैंने नोटरी पब्लिक से अटेस्टेड कराया, सौ रुपये लग गए और बिल का अमाउंट दस हज़ार है, तो मैं दस हज़ार प्लस सौ रुपये तेरे से दस हज़ार एक सौ रुपये ले लूँगा, टेन थाउजेंड वन हंड्रेड ले लूँगा, तो ये नॉर्मल डैमेज हो गया। लेकिन क्रिमिनल लाइबिलिटी में क्या हो गया, जो चेक बाउंसिंग हुआ उसका चार्जेस देना पड़ता है, जो फाइन हो गया जनरली वो देना पड़ता है, और साथ में जेल की सजा भी हो सकती है। कह रहा है and is liable to be prosecuted under section 138। हाँ देखिए आ गया 138, उसके अकॉर्डिंग क्या हो सकती है, जेल की सजा भी हो सकती है। ये पार्ट है। अब देखिए कैपेसिटी भी कवर कर लेते हैं, लास्ट है, फिर कल से क्या करेंगे, यानी कल से मतलब नाइट में जो वीडियो कवर करेंगे उसमें क्लासिफिकेशन का पार्ट कवर कर लेंगे। तो लास्ट पार्ट है, देखिए क्या बोल रहा है, capacity of person to be party to a negotiable instrument, section 26, person must be capable of contracting, person में कैपेसिटी होनी चाहिए कॉन्ट्रैक्ट करने की, ठीक। तो इसका मतलब क्या है, पर्सन शैल बी लायबल। और आप देखो, आप बोलोगे सर कैपेसिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्टिंग क्या होनी चाहिए, तो मैंने आपको बताया था मेजर पर्सन होना चाहिए, आपको पता है मेजर पर्सन मतलब क्या हो गया, अट्ठारह साल या उससे ज़्यादा की एज का होना चाहिए। फिर आपने वो कवर किया था, क्या बोलते हैं, अनसाउंड माइंड होना चाहिए, सॉरी अनसाउंड माइंड बोल रहा हूँ, साउंड माइंड होना चाहिए, यानी एक स्वस्थ मस्तिष्क का होना चाहिए, अच्छे दिमाग का होना चाहिए, जिसमें इडियट नहीं आता, ल्यूनेटिक पर्सन नहीं आता, इस तरीके से आपको पता है, या ड्रंकन पर्सन नहीं आएगा क्योंकि उसने ड्रंक करा हुआ है तो उसके सोचने समझने समझने की क्षमता नहीं है। तो एक मेजर पर्सन होना चाहिए, एक साउंड माइंड होना चाहिए, और ऐसा पर्सन जिसको कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए डिस्क्वालीफाई नहीं किया हो, मतलब जैसे इंसॉल्वेंट, तो इंसॉल्वेंसी पर वो क्या कर सकता है, कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता, तो इसका मतलब वो कैपेबल नहीं है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। तो एक सॉल्वेंट पर्सन मतलब जिसके पास पैसा है, जिसके पास उसकी एस्टेट है, उसकी एस्टेट में से रिकवर किया जा सकता है। इंसॉल्वेंट तो मतलब क्या हो गया, दिवालिया, इंसॉल्वेंट मतलब क्या हो गया, दिवालिया, और सॉल्वेंट मतलब क्या हो गया, जिसके पास लिक्विडिटी है, जिसके पास पैसा है, वो कैपेबल है कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। इसी तरीके से आपको पता है कि फॉरेन सॉवरेंस होते हैं, वो नहीं कर सकते। जो एनिमी कंट्री है उसका जो भी कोई मेंबर हो गया या कोई भी पर्सन हो गया, उसके साथ हम कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते क्योंकि उसको डिस्क्वालीफाई किया गया है। तो a person shall be liable on a negotiable instrument by reason of making, drawing, accepting, endorsing, delivering और नेगोशिएटिंग ए negotiable instrument. इसमें सब पार्ट आता है, मेकिंग, बनाना, लिखना, एक्सेप्ट करना, तो आपको पता है कि एक पार्टी एक्सेप्ट कर रही है, एंडोर्स करना, किसी तीसरी पार्टी को दे दिया, क्रेडिटर को दे दिया, बैंक को दे दिया, ये सारा पार्ट आप कर सकते हो। कब? अगर लॉ की नज़रों में आप कैपेबल हो तब, यानी आपके पास कैपेसिटी है तब। Liability in case of minor, देखिए आप माइनर ने जो भी एक्ट किया उससे सामने वाला बाउंड हो जाएगा, लेकिन माइनर कभी भी बाउंड नहीं होगा। तो ये बोल रहा है कि माइनर क्या कर सकता है, बिल्कुल लिख सकता है, अठारह साल से कम की एज का आपको पता है वो बिल लिख सकता है, एंडोर्स कर सकता है, डिलीवर कर सकता है, नेगोशिएट कर सकता है negotiable instrument को, ठीक है। कह रहा है all the party shall be bound on such negotiable instrument, however the minor shall not be bound on such negotiable instrument. देखो ए ने बिल लिखा बी पर और प्रॉमिस किया कि मैं आपको पे कर दूंगा, और ए माइनर है, अब देखिए ए ने प्रॉमिस किया बी को, बी ने एंडोर्स कर दिया किसी और को, तो अब जो एंडोर्स करा है सी को, अब सी जरूरी नहीं कि वो माइनर से रिकवर कर सके। उस केस में सी को देखना चाहिए था कि जनरली जो बिल पार्ट है वो किसका था, वो माइनर ने लिखा था। तो यहाँ पे बोला all the party shall be bound on such negotiable instrument, however the minor shall not be bound on such negotiable instrument. लेकिन माइनर कभी भी बाउंड नहीं होगा उस negotiable instrument में। अब क्लासिफिकेशन का पार्ट कवर करेंगे अगली वीडियो में, इसी तरीके से और भी पार्ट आएंगे। देखो ये तो पार्ट हो ही जाएंगे, फिर मेरे हिसाब से आपका मैच्योरिटी ऑफ negotiable instrument का पार्ट आएगा, आपका असाइनमेंट का पार्ट आएगा कि असाइनमेंट और उसमें क्या डिफरेंस है, मोड ऑफ नेगोशिएशन आएगा जो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, कोई ज़्यादा सिंपल नहीं है, यानी सॉरी ज़्यादा टिपिकल नहीं है, सिंपल पार्ट है। फिर असाइनमेंट का पार्ट आएगा, नेगोशिएशन असाइनमेंट में क्या डिफरेंस है वो आ जाएगा, डिसऑनर का पार्ट आएगा आपका, और लास्ट मेरे हिसाब से आएगा आपका duties of the holder upon dishonour, ठीक है, और डिस्चार्ज ऑफ negotiable instrument. इस तरीके से इतने सारे पार्ट हैं, तो डिस्चार्ज सारा पार्ट कवर करेंगे, डिसऑनर का पार्ट कवर करेंगे, असाइनमेंट और नेगोशिएशन में क्या डिफरेंस है वो सारा पार्ट कवर करेंगे। तो अभी तक मेरे हिसाब से आपको सारा पार्ट समझ में आया होगा, जो जो पर्टिकुलर मैंने कवर करा है। अगर कुछ भी दिक्कत होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं कि ये पार्ट आपको समझ में नहीं आया। ओके, तो I hope आपको सारा पार्ट समझ में आया। अब लास्ट में कर लीजिए, मेरे शायद कमेंट वापस से आउट हो गए हैं, कमेंट चल नहीं रहे हैं, तो मुझे कमेंट शो नहीं हो पाएंगे। तो मैं क्या करता हूँ, अब स्ट्रीम को एंड कर देता हूँ। वीडियो देखने के लिए thank you. देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। जब भी मैं स्ट्रीम करता हूँ पब्लिक तो आप ज़रूर क्या कीजिए, लोगों को शेयर कीजिए और वीडियो को ज़रूर देखते रहिए, पूरा एंड तक देखिए, आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होते जाएंगे। और देखिए आपके लिए स्पेसिफिकली बना रहा हूँ और इसमें एमसीक्यूज भी कवर करेंगे अगले पार्ट में। मेरे हिसाब से negotiable instrument मेरे हिसाब से खत्म हो जाना चाहिए, नहीं खत्म होता तो दो और वीडियो लगेगी इसकी, मतलब टोटल मिला के, उसके बाद इसके एमसीक्यूज कवर करेंगे। तो ओके, वीडियो देखने के लिए thank you.